हेलो बच्चों, myself Tarachand, team math CLC Sikar. आज हम लोग डिस्कस करेंगे हमारे जो Math-Chem का पेपर नंबर नाइन है उसका सॉल्यूशन, जिसके अंदर हमारा जो टॉपिक आ रहा है वो है सर्कल। सो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमारे इस पेपर का फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर देखिए हमें दिया है find the equation of the circle which touch the axis of x at a distance plus three from the origin and intercept a distance six on the axis of y। देखिए क्या मतलब है इसका, प्लस थ्री का मतलब क्या हुआ कि पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ठीक है ना, प्लस थ्री लिखा जाए या पॉजिटिव एक्स एक्सिस लिखा जाए एक ही बात होगी। सो पॉजिटिव एक्स एक्सिस और साथ में वाई एक्स पर छह इकाई का अंतःखंड काटता है। तो देखिए क्या कैसा सर्कल बन सकता है। इसमें दो टाइप के सर्कल बन सकते हैं बच्चों आपके। एक तो ऐसा सर्कल भी बन सकता है जो एक्स एक्सिस को इधर टच कर जाए और वाई एक्स को यहाँ पर कट कर जाए, और दूसरा बच्चों ऐसा सर्कल भी बन सकता है जो एक्स एक्सिस को टच कर जाए और वाई एक्सिस को इस तरीके से कट कर जाए। तो दो सर्कल्स आपके यहाँ पर पॉसिबल है। क्लियर है पहली बात। चलिए अब हम देखते हैं कि ये दो सर्कल पॉसिबल है, तो क्योंकि आ, हमारे जो यहाँ पर जो क्वेश्चन है इसके करस्पॉन्डिंग एक ही आंसर आएगा। इसका मतलब ये होगा कि आपको दोनों में से कोई एक ही ऑप्शन दिया हुआ होगा, ठीक है ना, दोनों ऑप्शन एक साथ नहीं दिए हुए होंगे। सो चलिए हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कि कौन सा ऑप्शन हमें दिया गया है और उसके करस्पॉन्डिंग क्या कौन सा आंसर हमारा सही है। चलिए सो पहले बात कर लेते हैं ऊपर वाले के अंदर। तो यहाँ पर देखिए ये दे रखी है अपने को डिस्टेंस थ्री यूनिट। सो यहां से लेकर के यहां तक की जो डिस्टेंस है बच्चों ये कितनी है, plus three, so that will be three. ये थ्री होगा तो इसको यहां से इसके ऊपर अगर परपेंडिकुलर ड्रॉ करें बच्चों तो ये जो पॉइंट होगा ये इसका सेंटर होगा, और क्योंकि डिस्टेंस थ्री है तो यहाँ पर इसके जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा वो कितना होगा बच्चों, प्लस थ्री होगा। अब बात कर लेते हैं इसके वाई कोऑर्डिनेट की। सो वाई कोऑर्डिनेट जो है वो इसकी रेडियस के बराबर है, देखिए क्योंकि ये इसकी जो आर है वही इसका वाई कोऑर्डिनेट होगा। सो ये आपको कितना दे रखा है बच्चों, यहाँ पर आर दे रखा है, that means three comma r इसके क्या होंगे, कोऑर्डिनेट्स होंगे। अब बात कर लेते हैं कि आर कैसे निकलेगा हमारा, क्योंकि तीन तो अपने को दे रखा है, अगर आर आ जाए तो हमारा काम बन जाएगा यहाँ पर। तो आर निकालने के लिए देखिए हमें दे रखा है कि वाई एक्स पर जो अंतःखंड की लंबाई है वो कितनी है, छह इकाई की है। तो अपने एक काम करते हैं, इसके सेंटर से इसके ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, और इसके सेंटर से इसके ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो यहां पर इसकी जो छह इकाई की जो लंबाई दे रखी है उसके अंदर ये भी तीन हो जाएगा और ये वाला पार्ट भी कितना हो जाएगा बच्चों, थ्री हो जाएगा। ये दोनों थ्री है। तो यहां पर देखिए अपने क्या करते हैं, अपने एक ट्राइंगल बनाते हैं, ठीक है, कौन सा ट्राइंगल, राइट एंगल ट्राइंगल, ये वाला।
इस वाले राइट एंगल ट्राइंगल के अंदर देखिए अपने को चीजें पता चल गई है, ये वाली लेंथ थ्री होगी और क्योंकि ये यहाँ से सेंटर से डिस्टेंस है, एक्स एक्सिस के पैरेलल है ये लाइन, तो ये भी कितना हो जाएगा बच्चों, थ्री हो जाएगा। ये थ्री है, ये थ्री है और ये इस सर्कल की रेडियस है, सर्कल की सर्क्यूमफ्रेंस से कहीं से भी जोड़ते हैं तो कितना आता है हमारे पास में, आर आता है, that means ये आर होगा। तो यहाँ से देखिए अपने को आर की वैल्यू मिल जाएगी। सो अगर, अगर हम इसमें पाइथागोरस थ्योरम यूज करते हैं तो देखिए हमें क्या मिलता है यहाँ पे, नाइन प्लस नाइन बराबर आर स्क्वायर। तो यहाँ से जो आर की जो वैल्यू आएगी हमारे पास में, r will be equal to कितना आ जाएगा, रूट एटीन। सो रूट एटीन का मतलब क्या हो गया बच्चों, रूट एटीन मीन्स आपके सामने आ जाएगा थ्री रूट टू। अच्छा देखिए क्योंकि आर स्क्वायर है तो यहाँ पर सिंपल सी बात है प्लस माइनस आएगा और यहाँ पर भी कितना आ जाएगा, प्लस माइनस। तो ये प्लस माइनस क्यों आ रहा है, ये देखिए आपको खुद को भी पता चल जाएगा कि दो सर्कल पॉसिबल होंगे यहाँ पर। कैसे, क्योंकि जब आप प्लस थ्री रूट टू लोगे तो ये ऊपर वाला सर्कल हो जाएगा आर का, और जब आप यहाँ पर कोऑर्डिनेट्स के अंदर माइनस थ्री रूट टू लोगे तो नीचे वाला सर्कल हो जाएगा। सो पहले अपन देख लेते हैं कि ऊपर वाले सर्कल की इक्वेशन क्या होगी अब। ठीक है, आर की वैल्यू हमारे पास में आ चुकी है, इसके लिए आर की वैल्यू कितनी है बच्चों, प्लस थ्री रूट टू, और इसके लिए कितनी हो जाएगी बच्चों, कोऑर्डिनेट्स की बात करेंगे तो three comma minus three root two. तो पहले फर्स्ट इक्वेशन की बात करते हैं। तो यहां पर अपने को मिलेगा x minus three का whole square, x minus h का whole square plus y minus k का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर। आर की वैल्यू भी कितनी है बच्चों, three root two, so three root two का होल स्क्वायर। इसको ओपन कर लेते हैं, देखते हैं कितना आएगा। देखो एक्स स्क्वायर यहां से आएगा, वाई स्क्वायर उधर से आएगा, so x square plus y square minus six x minus six root two y minus six root two y, साथ में यहां पर नाइन आएगा, सो प्लस नाइन को लिख देते हैं। यहां पर थ्री रूट टू का स्क्वायर आएगा, उधर भी आएगा, वो कट जाएगा, so that will be equal to zero. क्या ऐसा कोई ऑप्शन दिया है क्या? एक आंसर तो हमारा ये हो सकता है। ठीक है, सो चलिए अपन देख लेते हैं, x square plus y square minus six x minus six root two y plus nine equal to zero. देखिए सेकंड ऑप्शन आपको दिया गया है, तो एक तो ये सही होगा, लेकिन क्या दूसरा वाला ऑप्शन भी अपने को दिया गया है, उसको भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो उसके लिए देखो अपने को क्या करना है, उसमें क्या होगा, सिर्फ यहां पर जो है आपके पास में जो माइनस साइन है कैसा बन जाएगा बच्चों, प्लस साइन बन जाएगा। ठीक है, क्योंकि x माइनस थ्री रहेगा लेकिन ये y plus three root two हो जाएगा, तो यहाँ प्लस साइन आएगा। ध्यान से देखना, मैं इसी में चेंज कर रहा हूं, सारी चीजें सेम रहेगी, बस यहाँ माइनस की जगह पे प्लस आ जाएगा। तो minus six x plus six root two y कहीं दिया हुआ है क्या? तो देखो बच्चों माइनस सिक्स एक्स तो एक ही ऑप्शन में दिया गया है, तो फिर आपको आप पहले भी यहां से देख सकते थे कि माइनस सिक्स एक्स क्योंकि एक ही ऑप्शन में है, that means ये दूसरे वाला ऑप्शन आपको नहीं दिया गया है, इसलिए आपका सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही होगा बच्चों, सेकेंड ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। देखो क्या दिया है हमें क्वेश्चन नंबर टू में और क्या करना है। क्वेश्चन नंबर टू के अंदर आपको बोला गया है कि a circle of radius five has its center on the negative x axis। देखिए क्या है, यहां पर कोई भी एक आ, सर्कल है जिसका जो सेंटर है वो नेगेटिव एक्स एक्सिस पे है, मींस अल्फा बच्चों लेस देन जीरो होगा। सिंपल सी बात है, एक वृत्त की त्रिज्या पांच इकाई वह केंद्र बिंदु ऋणात्मक एक्स अक्ष पर है, ठीक है। इसके आगे क्या दिया हुआ है देखो आपको, and it passes through the point two comma three. ये जो सर्कल है बच्चों ये हमारा दो कॉमा तीन से पास करता है। बहुत ही अच्छी बात है बच्चों, दो कॉमा तीन से पास कर रहा है। इसके ऊपर एक पॉइंट ले लीजिए two comma three. Then the intercept made by the circle on the y axis. इसका क्या मतलब हुआ बच्चों कि जब आप इसके ऊपर वाई एक्सिस ड्रॉ करोगे तो ये वाली जो लंबाई है आपको ये निकालनी है कितनी होगी। तो मान लेते हैं कि बच्चों ये इसको वाई एक्सिस को ए और बी पे कट कर रहा है, तो ए के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे बच्चों जीरो कॉमा वाई और बी के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे बच्चों जीरो कॉमा माइनस वाई। अच्छा, दोनों की वैल्यू क्या न्यूमेरिकली सेम होगी? तो बिल्कुल होगी, क्योंकि एक्स एक्सिस के करस्पॉन्डिंग ये लाइन यहाँ पर परपेंडिकुलर है, तो ये कॉर्ड का काम करेगी और कॉर्ड इसको क्या करती है, बाइसेक्ट करती है। तो बिल्कुल ये जीरो कॉमा वाई है तो ये जीरो कॉमा माइनस वाई है। That means बच्चों आपको ए बी निकालना है, that means आपको क्या करना है, आपको टू वाई की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। चलिए करते हैं फाइंड आउट। देखिए कैसे करेंगे, तो एक काम करते हैं, देखो यहां पर, यहां पर अपन क्या करते हैं, सबसे पहले तो इसको इससे जोड़ लेते हैं क्योंकि अपने को त्रिज्या दे रखी है पांच, ठीक है, और इन दो बिंदुओं के बीच की दूरी का फॉर्मूला लगाते हैं। तो देखिए हमें क्या मिलेगा यहां से, हमें मिलेगा यहां पर अल्फा माइनस टू का whole square, alpha minus two का whole square plus y minus three का whole square, and that will be equal to कितनी है बच्चों फाइव, क्योंकि ये डिस्टेंस रेडियस, ये रेडियस होगी, रेडियस कितनी होती है पांच, तो इसके अंदर हमने क्या कर दिया, डिस्टेंस फॉर्मूला यहां पर यूज कर लिया है। इसको कैलकुलेट करते हैं, देखो कितना आएगा, अल्फा माइनस टू, अच्छा y की वैल्यू कितनी है जीरो, ठीक है ना, यहाँ पर y कितना है zero, so zero minus three का square, so alpha minus two का whole square will be equal to twenty five minus nine, कितना आ जाएगा सिक्सटीन, ठीक है। सो अल्फा माइनस टू की दो वैल्यूज आ जाएगी बच्चों, इससे उधर जाके जब रूट करोगे तो दो वैल्यूज आएगी, एक फोर और दूसरी माइनस फोर। तो जब आप फोर यूज करोगे तब तो अल्फा सिक्स आएगा आपका, और जब आप माइनस फोर यूज करोगे तो आपको अल्फा कितना मिलेगा बच्चों, अल्फा मिल जाएगा आपको, इधर जाके ऐड हो जाएगा, सो माइनस टू। और आपको देखो इनिशियली सबसे पहले दिया गया था कि अल्फा कैसा है बच्चों, नेगेटिव है, क्योंकि नेगेटिव एक्स एक्सिस पे था सेंटर, इसका मतलब अल्फा की वैल्यू आपको माइनस टू लेनी है। चलिए ये तो एक काम हो गया। अब बात करते हैं देखो बच्चों दूसरी बात, दूसरी में क्या करेंगे देखो, दूसरे के अंदर अपन एक बार फिर से डिस्टेंस फॉर्मूला लगा देते हैं। अल्फा आ गया है हमारे पास में, तो देखो इस पॉइंट को अगर आप इस पॉइंट से ज्वाइन करोगे ना तो ये भी तो रेडियस ही होगी, ठीक है। तो अब एक काम करते हैं, इसकी सेंटर की पॉइंट ए से जो डिस्टेंस है वो भी रेडियस के बराबर है, ए सी बराबर भी कितना है बच्चों आर। अच्छा ए के कोऑर्डिनेट्स कितने हैं बच्चों, अल्फा कितना आ गया था अपने पास माइनस टू, तो माइनस टू कॉमा जीरो और ये है zero comma y, so minus two minus zero का whole square plus zero minus y का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर.
तो इसका रूट होता है, उधर करेंगे स्क्वायर, आर स्क्वायर कितना हो जाएगा बच्चों 25, कितना आएगा देखो वाई स्क्वायर बराबर 25 माइनस चार that is 21, तो वाई बराबर आ जाएगा बच्चों और रूट ट्वेंटी वन। ऐसा प्लस माइनस दोनों आएंगे, एक ऊपर वाला कोऑर्डिनेट और एक नीचे वाला कोऑर्डिनेट। अब अपने को क्या निकालना है, ए बी, ए बी कितना है two Y, so A B बराबर कितना हो जाएगा बच्चों टू रूट ट्वेंटी वन, क्योंकि लेंथ है तो हमेशा पॉजिटिव होगी, सो टू रूट ट्वेंटी वन ऐसा जो ऑप्शन दिया गया है आपको क्वेश्चन में वही है बच्चों आपका सही answer, that is second option. Clear होगा सभी को। चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में। क्या करना है देखो क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर और क्या दिया गया है हमें यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर थ्री आपको बोला गया है तीन सर्कल्स दिए गए हैं और बताना है कि बच्चों आपके इन तीनों सर्कल्स की जो रेडियस है वो किस में होगी, एपी में है, जीपी में है, एचपी में है या एजीपी में है। ठीक है, सो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं अपन, ये जो पहला सर्कल है हमारा x square plus y square, इसकी रेडियस तो हमें कैलकुलेट करने की भी जरूरत नहीं है बच्चों, वन दी गई है ना, आर वन बराबर वन। ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है बच्चों, आपको तीनों सर्कल के रेडियस निकालनी है। सो रेडियस का फॉर्मूला लगा दीजिए। यहाँ पर कितना आएगा देखो, जी स्क्वायर, जी की वैल्यू कितनी है देखो यहाँ पर ये टू जी होता है ना, टू जी बराबर कितना होता है माइनस टू, तो जी कितना आ जाएगा माइनस वन। ऐसे ही सारी वैल्यूज निकालनी है आपको। सो मैं अब देखो फॉर्मूला लगा रहा हूँ, सीधा आप देख लीजिएगा। G square one plus F square that is nine minus C, देखो ये इधर आएगा तो माइनस सिक्स होगा, तो जो आप पुट करोगे तो प्लस सिक्स हो जाएगा, कितना आ जाएगा नौ और एक दस, दस प्लस छह सोलह, तो सोलह का रूट कितना होगा बच्चों फोर। ऐसे ही बच्चों आर थ्री निकाल लीजिए, आर थ्री कितना होगा देखो, इसके लिए टू का स्क्वायर that is four, six का स्क्वायर that is thirty six और माइनस नाइन अगेन फिर प्लस नाइन हो जाएगा इधर आगे। So thirty six plus four forty, forty plus nine forty nine, so forty nine का रूट कितना हो जाएगा हमारा seven. So one four and seven, ये क्या है बच्चों, ये है हमारे इन आ, तीनों सर्कल्स की रेडियस, ठीक है ना, तीनों वर्तों की त्रिज्याएं हैं। तो ये किसमें होगी, तो ए वन फोर कॉमा सेवन किसमें है आपको ये बताना है बच्चों, ठीक है। तो ये किसमें होंगे बच्चों, क्योंकि इनका कॉमन डिफरेंस सेम है, ठीक है ना। डी का मान कितना आ रहा है, तीन आ रहा है, that means बच्चों ये एपी में होगी, ठीक है ना, समांतर श्रेणी में होगी। जो फर्स्ट ऑप्शन है हमारा यही होगा बच्चों सही आंसर। क्लियर। चलिए बच्चों आगे चलते हैं और बात करते हैं next question, that is question number four. Question number four के अंदर देखो अपने को क्या करना है, आपको चार बिंदु दिए गए हैं, x one y one, x two y two, x one y two, x two y one, ठीक है। एक्स वन और एक्स टू बराबर नहीं है और वाई वन और वाई टू भी बराबर नहीं है, तो ये सदैव कैसे होंगे, ठीक है ना, इसके बारे में आपको बात करनी है। सो देखिए अपन एक काम करते हैं, इसका एक डायग्राम बना लेते हैं ना। सबसे पहला एक पॉइंट है बच्चों आपका x one comma y one, ठीक है ना, इसको आपने जनरली बना लिया एक जगह पर, that is point A, ठीक है। पॉइंट ए के बाद में पॉइंट बी है बच्चों x two comma y two, तो ये दूसरा पॉइंट बना लेते हैं x two comma y two, ये दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा पॉइंट है बच्चों x1 y2। देखो x1 है ना, तो x1 है मतलब बच्चों इसी लाइन के ऊपर वर्टिकली होगा वो, है ना, इसी लाइन के ऊपर होगा x1, और y2 है मतलब बच्चों वो इसी लाइन पर हॉरिजॉन्टली होगा। That means ये बच्चों ये पॉइंट है आपका x1 y2। ऐसे बच्चों लास्ट पॉइंट है x2 y1, x2 है मतलब बच्चों वो इसी लाइन पर होगा और साथ में क्या है y1, y1 है मतलब बच्चों वो इसी लाइन पर होगा हॉरिजॉन्टली, तो वो ये पॉइंट होगा that is x2 comma y1। तो आपको बताना है कि ये चारों बिंदु हमेशा कैसे होंगे, ठीक है। तो क्या ये कॉलिनियर होंगे, एक ही रेखा पर होंगे? तो एक रेखा पर तो नहीं हो सकते बच्चों, क्यों? क्योंकि इधर से अगर ड्रॉ करोगे तो वो दोनों दूसरी रेखा पे आ जाएंगे, इन दोनों को ज्वाइन करोगे तो अलग हो जाएंगे, सने के तो नहीं है, डायग्राम में भी दिखाई दे रहा है सब कुछ। क्या कॉन्साइक्लिक है? क्या कॉन्साइक्लिक मतलब एक ही सर्कल पर स्थित है क्या? तो इसको कैसे पता चलता है? ऑपोजिट्स एंगल्स का सम 180 डिग्री होना चाहिए बच्चों, क्योंकि यहाँ पर जो डायग्राम बन रहा है उसके हमें पता चल रहा है कि ये चारों एंगल्स कैसे है बच्चों, 90 डिग्री के। और अगर चारों एंगल 90 डिग्री के हैं that means बच्चों ये आपके पास में क्या होगा, ये एक रेक्टेंगल होगा, और रेक्टेंगल होगा तो उसके चारों एंगल्स कितने होते हैं बच्चों, 90 डिग्री के। तो ये आपके पास में ऑपोजिट एंगल्स का सम 180 डिग्री होगा, तो ये बिल्कुल सही है बच्चों, ये एक वर्त के ऊपर स्थित हो गई। तीसरी बात करते हैं क्या वर्ग के शीर्ष होंगे? तो वर्ग के शीर्ष होने के लिए बच्चों आपको ये लेंथ और ये लेंथ बराबर होनी चाहिए। देखो ऑपोजिट लेंथ तो सेम है क्योंकि वर्ग है, आए थे तो भी, लेकिन वर्ग होने के लिए ये दोनों लेंथ भी सेम होनी चाहिए। ये दोनों लेंथ अगर सेम है तो एक वर्ग हो सकता है। तो क्या यहां पर ये दोनों लेंथ सेम है बच्चों? तो ये दोनों सेम नहीं होगी क्योंकि अपने x one y one x two y two की वैल्यू पता नहीं है। हो सकती है किसी स्पेशल केस में, बट हमेशा नहीं होगी, इसलिए वर्ग के शीर्ष नहीं होंगे। समचतुर्भुज के शीर्ष, समचतुर्भुज के लिए क्या होना चाहिए बच्चों? समचतुर्भुज की क्या कंडीशन होती है कि उसकी अगेन चारों भुजाओं की लंबाई बराबर होनी चाहिए, तो वो भी यहां पर पॉसिबल नहीं है। क्लियर? इसलिए सिर्फ और सिर्फ आपका दूसरा ऑप्शन यहां पर क्या होगा बच्चों, सही आंसर होगा। चलते हैं आगे और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में। क्या है देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव और इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा, आइए बात करते हैं। देखिए आपको क्या दिया हुआ है, दो family of the line y minus one बराबर m one x minus three and y minus three बराबर m two into x minus one are two family of the straight lines at right angle to each other, then the locus of their point of intersection is. ठीक है, क्या है देखो, y minus one बराबर ये तथा y minus three बराबर ये कोई दो सरल रेखाओं को निरूपित करती है तथा एक दूसरे के लंबवत है, तथा एक दूसरे के लंबवत है, तो उनके प्रतिच्छेद बिंदु का बिंदुपद क्या होगा। देखो आ, इसका क्या मतलब हुआ बच्चों कि वन कॉमा थ्री से पास होने वाली आ, बहुत सारी लाइंस हो सकती है, ठीक है ना, इनफाइनाइट लाइंस इस पॉइंट से पास हो सकती है, फैमिली ऑफ the line और भी हो सकती है। मैंने एक लाइन ड्रॉ कर ली कोई भी, वन कॉमा थ्री से पास होने वाली एक लाइन।
आ, ये दूसरी वाली लाइन है ना, one comma three, one x one और वाई थ्री इससे आएगा। ऐसे उसमें कितना आ रहा है बच्चों, उसमें एक्स थ्री और वाई वन मीन्स एक दूसरा पॉइंट है थ्री कॉमा वन, यहां से पास होने वाली ये बहुत सारी लाइंस होगी, उसमें से कोई एक लाइन है। अच्छा, यहाँ से बहुत सारी लाइंस होगी बच्चों ना, ऐसे मैंने एक लाइन ड्रॉ कर ली, इसमें से कोई भी ऐसी बहुत सारी है, उसमें से एक एक लाइन मैंने थोड़ा एक्सटेंड करके एक डायग्राम बना लिया। This and this are the two family of the straight line at right angle. अच्छा, इसका क्या कहना चाह रहा है ये कि यहां से ये जितनी भी जो भी फैमिलीज बनेगी ना, ठीक है ना, ऊपर जाकर के जब ये इंटरसेक्ट करेगी इनमें से जब आप कोई लाइन लोगे, ठीक है ना, तो वो लाइन आपकी क्या कहां कर रही है, राइट एंगल पर प्रतिच्छेद कर रही है। Then the locus of their point of intersection, तो इस बिंदु का बिंदु पथ क्या होगा, तो ये बच्चों हमें फाइंड आउट करना है। तो बहुत ही आसानी से कर सकते हो बच्चों, यहां से इसकी स्लोप m1 है, इसकी स्लोप अगर m2 है, सो m1 into M to बराबर कितना होगा बच्चों, माइनस वन, ठीक है। m1 कितना होगा बच्चों, k minus three divide by h minus one into M two कितना होगा बच्चों, k minus one divide by h minus three, that will be equal to minus one. इसको सॉल्व कर लेते हैं, h के को एक्स वाई से रिप्लेस कर देते हैं, देखो कितना आएगा, k square minus three and minus one that is minus four k and that is plus three, this will be equal to right hand side में जो है आ रहा है हमारे पास में uh, वो वैल्यूज कितनी आ रही है उसके बारे में देखते हैं। देखो सो राइट हैंड साइड में जो हमारे पास में वैल्यूज आ रही है वो आएगी हमारे पास में एच स्क्वायर, ठीक है, एक माइनस साइन भी है वहां पर, minus four h and plus three, ठीक है। इस सारे डेटा को हम राइट हैंड साइड में ले आते हैं। सो देखो इधर आकर के एच के को एक्स वाई से रिप्लेस भी कर देते हैं। So x square plus y square minus four x minus four y minus four x minus four y, और साथ में कितना आएगा बच्चों, साथ में प्लस थ्री और ये भी plus three, that is six will be equal to zero. क्या कोई ऐसा ऑप्शन है क्या बच्चों यहाँ पर, ठीक है। तो x square plus y square minus four x minus four y plus six equal to zero, इधर आकर के दोनों प्लस हो जाएंगे, so plus six equal to zero, ऐसा है बच्चों सेकेंड ऑप्शन, और यही होगा बच्चों आपका सही आंसर। सो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो सही आंसर होगा that is option number two. Clear है सभी को? चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में। क्या है देखो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, आइए इसके बारे में डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपको क्या दिया गया है, देखिए the normal at the point three comma four on the circle cut the circle again at the point minus one comma minus two, then the equation of the circle is. वृत्त पर स्थित बिंदु तीन कोमा चार पर खींचा गया अभिलंब वृत्त को माइनस एक कोमा माइनस दो पर उन्हें प्रतिच्छेद करता है, ठीक है, उन्हें प्रतिच्छेद करता है मीन्स वापस वृत्त को प्रतिच्छेद करता है वहां पर, तो उस वृत्त का समीकरण क्या होगा। देखो एक कोई वर्त है बच्चों जिसके तीन कोमा चार पर हमने एक अभिलंब खींचा और वो वापिस इसको कहां जाकर के कट कर गया बच्चों, इसको वापिस जाकर के वो कट कर गया है कौन से पॉइंट पर, आइए देखते हैं दोबारा, एक सेकेंड बच्चों। हाँ देखो आपको क्या करना है, आपको एक वर्त बनाना है, ठीक है, उसके बिंदु तीन कोमा चार पर खींचा गया अभिलंब वापिस इस वर्त को कहां कट कर गया, माइनस एक कोमा माइनस दो पर, माइनस वन कोमा माइनस टू पर, ठीक है। तो देखो आपको क्या करना है, आपको इस वर्त का समीकरण निकालना है। तो ये देखो बच्चों क्या है, ये एक अभिलंब है और अभिलंब आप सबको पता होगा बच्चों कहां से गुजरता है, उसके सेंटर से गुजरता है, ठीक है ना। सर्कल का नॉर्मल हमेशा उसके सेंटर से गुजरता है। तो ये दोनों जो बिंदु है ये इसके डायमीटर के एंड पॉइंट्स होंगे और डायमीटर के अगर एंड पॉइंट है तो इक्वेशन ऑफ the circle निकालने का फॉर्मूला सीधा होता है बच्चों, x minus x one into x minus x two plus y minus y one into y minus y two will be equal to zero. इसको सॉल्व कर लेते हैं, देखो आंसर आएगा x square plus y square minus three plus one that is minus two x minus four plus two that is minus two y and minus three and minus eight there will be minus eleven will be equal to zero. तो ऐसी टर्म देखिए जिसमें तीनों टर्म नेगेटिव आ रही हो बच्चों, minus two x minus two y minus eleven. अच्छा इलेवन एक ही ऑप्शन में दिया है बच्चों, ज्यादा सोचने की भी जरूरत नहीं है। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स का, that is again second option होगा। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चलते हैं और बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर सेवन में, इसमें देखते हैं अपन लोग। The line this is the tangent to the circle. देखो एक लाइन दी गई है आपको और आपको कहा गया है कि ये जो लाइन है बच्चों ये इस सर्कल की क्या है, टेंजेंट है। टेंजेंट है मतलब बच्चों इसको स्पर्श करेगी किसी बिंदु पर। और इस लाइन जो दे रखी है अपने को ये कौन सी लाइन है, two x minus y plus one बराबर जीरो, यही दे रखा है बिल्कुल। आगे बात करते हैं, देखो ये tangent to the circle at the point two comma five. अच्छा ये पॉइंट भी दिया गया है बच्चों अपने को, that is two comma five, ठीक है ना। कौन से पॉइंट पे आप चेक भी कर सकते हो, four minus five plus one इसको सेटिस्फाई कर रहा है, मींस इसी बिंदु पर ये स्पर्श रेखा आपकी खींची गई है। And the centre of the circle lies on the line this. अच्छा इसका जो सेंटर है सर्कल का, ठीक है, वो एक दूसरी लाइन आपको दी गई है, that is x minus two y बराबर फोर, ठीक है ना, इसके ऊपर लाई कर रही है। Then the radius of the circle is, तो देखो बच्चों रेडियस निकालने के लिए अपन क्या करते हैं, इसके सेंटर के कोऑर्डिनेट्स निकाल लें तो अपने को रेडियस मिल जाएगी आसानी से। इन दो बिंदुओं के बीच की दूरी जो होगी वही होगी बच्चों आपकी रेडियस, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे देखो, पहली इक्वेशन तो देखो बहुत ही आसान तरीके से h कोमा के आपको बोला गया सेंटर इस रेखा पे लाई कर रहा है तो इसको संतुष्ट करेगा। सो h minus two के बराबर four, that is equation number one. एक इक्वेशन तो आपकी ये होगी। फिर आप आगे चलते हैं, बात करते हैं इक्वेशन नंबर टू के बारे में। इक्वेशन नंबर टू में क्या करेंगे अपन, अपने को ये बताया गया है कि ये जो है आपके पास में ये स्पर्श रेखा है और ये क्योंकि बच्चों रेडियस है और अपन सबको पता होता है रेडियस और स्पर्श रेखा, ठीक है ना, tangent and radius are always perpendicular. तो ये एंगल बच्चों 90 डिग्री है। तो अगर इस लाइन की स्लोप को m1 मान ले और इस रेडियस की स्लोप को m2 मान ले, सो m1 into M2 बराबर कितना होगा हमेशा माइनस वन। तो ये फॉर्मूला अपन यहाँ यूज कर लेते हैं तो अपने को एक रिलेशन एच के में और मिल जाएगा बच्चों। m1 बच्चों इस लाइन इसकी स्लोप कितनी होगी, that is to, ठीक है ना, x का कोएफिशिएंट डिवाइड बाय y का कोएफिशिएंट और उसको माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे, so two. M two, M two कितना होगा बच्चों, k minus five divide by h minus two और that will be equal to minus one, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं, देखो कितना मिलेगा अपने को, that is two k minus ten will be equal to minus h plus two, ऐसा आ जाएगा। और देखो टू के की जगह पर या एच की जगह पर आप वैल्यू पुट कर दीजिए तो आपको देखो two k minus ten, h की जगह पर पुट कर देते हैं अपन value, that is two k plus four, two k plus four and plus two. एक काम करते हैं टू के को इधर ले आते हैं, so that is four k, ten को इस साइड में ले आए, that is ten minus four and plus two. तो यहां से k का मान अपने को मिल जाएगा, k will be equal to ten plus two twelve, twelve minus four will be eight, so eight by four that is two. K two है, k का मान टू अगर इसमें पुट करते हैं तो यहां से h कितना आएगा देखो बच्चों फोर और two into two four, that will be eight, so h का मान आ गया बच्चों एट। सो अपने को पॉइंट मिल गया, सेंटर का जो पॉइंट है C, that is eight comma two, और एक जो पॉइंट P अपने को दे रखा था that is two comma five. देखो इन्हीं दोनों पॉइंट्स के बीच की जो दूरी है वही होगी बच्चों आपकी रेडियस। तो r will be equal to कितना आएगा अगर हम यहां से इसको सॉल्व करें, so eight minus two that is six, thirty six and five minus two that is three, so that will be nine. So thirty six plus nine का root that is root forty five, और रूट फोर्टी फाइव को लिख सकते हो बच्चों आप थ्री रूट फाइव। Three root five कौन सा ऑप्शन है बच्चों आपका, फर्स्ट ऑप्शन। तो बिल्कुल बच्चों सेवन का जो सही आंसर होगा वो होगा आपका पहला ऑप्शन। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर एट के बारे में। आइए देखते हैं क्या करना है हमें क्वेश्चन नंबर एट के अंदर और क्या हमें दिया गया है, क्या हमसे पूछा गया है।
यहां पर देखो बच्चों, आपको एक बोला गया है कि locus of all point X Y satisfying this consist of union of, ठीक है, क्या बताना है आपको कि ये जो आपको एक समीकरण दिया गया है ये इसमें से किस चीज को निरूपित कर रहा है। ऑप्शन दिए गए हैं आपको, एक लाइन और एक पॉइंट दे रखा है सबसे पहले, फिर एक पेयर ऑफ लाइन और एक पॉइंट दे रखा है। आइसोलेटेड पॉइंट मतलब कोई फिक्स पॉइंट, आपका पृथक बिंदु, a line and a circle, a circle and an isolated point. इसका क्या मतलब हुआ कि ये जो समीकरण है ये किन्हीं दो चीजों का कॉम्बिनेशन है बच्चों, ठीक है। और कॉम्बिनेशन है तो फिर अपन क्या करें, अपन को एक तरीके से ये करना है कि इसके दो फैक्टर्स करने हैं। और जब फैक्टर्स की बात आती है तो सबसे पहली चीज, जब भी आपको स्क्वायर में, क्यूब के अंदर कुछ भी दिखाई देता है तो आपका सीधा क्लिक करना चाहिए किसके ऊपर बच्चों, आइडेंटिटीज के ऊपर, ठीक है। तो ऐसी आइडेंटिटी देखिए जिसके अंदर आपका x cube use हो रहा होगा, y cube use हो रखा होगा, वन को भी इधर ले आए तो ये माइनस वन का क्यूब है, साथ में एक प्लस थ्री भी है बच्चों, इसको मैंने लिख दिया minus three x into y into minus one बराबर जीरो, ठीक है। माइनस थ्री इसीलिए लिखा, ठीक है, क्योंकि ये तीन टर्म क्यूब में आ रही थी, तो फिर तीन वाले जब भी आता है तो मेरे को कौन सा फॉर्मूला याद आता है, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, ठीक है। अब देखो अगर अपन इसके फैक्टर्स करते हैं यहां पर, तो एक इसके फैक्टर्स का फॉर्मूला अपने को पता है, x plus y minus one, ठीक है। और साथ में बच्चों यहां पर कितना आएगा हमारे पास, ये जो, जो दूसरे वाला जो फैक्टर है x square plus y square, और साथ में आएगा बच्चों हमारे पास में minus one, sorry plus one, A square plus B square plus C square minus A B minus B C and minus A C will be equal to zero, ठीक है। अच्छा, इसको जब जीरो करोगे तो आपको क्या मिलेगा बच्चों, x plus Y बराबर वन, ठीक है। और ये जब जीरो होता है तो बच्चों आप सबको रिजल्ट याद होना चाहिए, अगर याद नहीं है तो इसको याद कीजिए। कब जीरो होता है, ये तब जीरो होता है जब ये तीनों नंबर्स बराबर होते हैं, और इन तीनों नंबर्स को जब आप बराबर करोगे तो x plus Y बराबर आपको क्या मिलेगा, माइनस वन। अच्छा, ये किस चीज को निरूपित कर रहा है? अच्छा, बहुत सारे बच्चों को ऐसा भी लग रहा होगा कि ये एक सर्कल होगा, ठीक है ना, x square plus y square minus, इसको देख करके, तो वैसे देखिए सर्कल तो वैसे भी नहीं होगा क्योंकि एक्स वाई का आ गया आपके पास, तो सर्कल का काम तो वैसे ही खत्म होगा। बात आती है पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन, तो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन होने के लिए बच्चों इसके फिर से फैक्टर्स बनने चाहिए, लेकिन क्योंकि ये जो रिजल्ट आता है उसके करस्पॉन्डिंग ये बनता है हमेशा A square plus B square plus C square, ये फॉर्मेट बनता है। तीन क्वांटिटीज का स्क्वायर बनता है ये, और तीन क्वांटिटीज का स्क्वायर के कभी भी फैक्टर नहीं हो सकते हैं, ठीक है। तो ना तो ये सर्कल बन पाएगा ना ही ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन। इसका मतलब क्या बनेगा बच्चों, ये एक पॉइंट ही रहेगा हमेशा minus one comma minus one, इसे हम कहेंगे एक पृथक बिंदु, और साथ में ये किसको निरूपित कर रही है, ये आपकी एक सरल रेखा को निरूपित कर रही है। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, ऐसा है हमारा पहला ऑप्शन। सो एट्थ के अंदर सही आंसर होगा हमारा फर्स्ट ऑप्शन।
क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं next question, that is question number 9। क्या करना है आइए देखते हैं इसमें। क्वेश्चन नंबर 9 के अंदर आपको बोला गया है कि find the locus of the centre of the circles if the point two comma three is the mid point of the chord five x plus two y बराबर सिक्सटीन इंच। देखो क्या कहा गया है आपको कि आपको एक आ, सर्कल है, कोई भी एक सर्कल है जिसके अंदर एक कॉर्ड ये है आपकी five x plus two y बराबर सिक्सटीन, इसका जो मिड पॉइंट है that is two comma three, ठीक है ना। इसका मिड पॉइंट कितना है two comma three. Find the locus of the centre, इसके सेंटर का लोकस फाइंड आउट करना है, that means H comma K. और इस लाइन के इक्वेशन भी आपको दी गई है that is five x plus two y बराबर सिक्सटीन। देखो ध्यान से पढ़ोगे अगर, find the locus of the centre, centre का लोकस हमें निकालना है of the circles if the point two comma three is the mid point of the chord this, ठीक है ना। इसको लाइव भी कर रहा है, आप चेक कर सकते हो, ten plus six sixteen, so two comma three इस कॉर्ड का मिड पॉइंट आपको दिया गया है। अब आपको ये जो डायग्राम बना है इसके करस्पॉन्डिंग एच कॉमा के के अंदर क्या संबंध आ रहा है वो निकालना है। तो चलिए देखो बच्चों, सिंपल सी बात है, जब भी 90 डिग्री का एंगल बनता है 2D के अंदर तो एक पहला क्लिक हमेशा यही करता है कि ये क्या लग सकता है हमारा m1 m2 बराबर माइनस वन, ठीक है। आइए चेक करते हैं कि m1 m2 equal to minus one लगाने से क्या आ रहा है, उसके करस्पॉन्डिंग देखते हैं। M1 बच्चों उन दो बिंदुओं से अपन स्लोप निकाल सकते हैं उसका, so k minus three divide by h minus two into इसकी स्लोप अपन निकाल सकते हैं, इसका m कितना है बच्चों माइनस फाइव बाई टू, ठीक है, तो माइनस फाइव बाई टू बराबर माइनस वन कितना आने वाला है, माइनस से माइनस को काट दीजिए, प्लस हो जाएगा, so five k minus fifteen will be equal to two h minus four. सभी डेटा को एक साइड में ले ले, एच के को रिप्लेस कर देते हैं, so two x minus five y plus पंद्रह यहां पर आकर के हो जाएगा बच्चों प्लस ग्यारह बराबर जीरो, ठीक है ना। So two x minus five y and plus eleven will be equal to zero. और ऐसा ऑप्शन है बच्चों हमारा third option. So ninth question का जो सही आंसर होगा हमारा बच्चों वो कौन सा ऑप्शन है, तीसरा ऑप्शन, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर टेन के बारे में। क्या है देखिए क्वेश्चन नंबर टेन हमारा। क्वेश्चन नंबर टेन के अंदर हमें बोला गया है कि x square plus y square plus two x plus c equal to zero, and this will be touch to each other if one upon A square plus one upon B square बराबर। अगर ये वर्त और ये वर्त एक दूसरे को स्पर्श करते हैं, ठीक है, तो इसका मान क्या होगा ये हमें बताना है बच्चों। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इसका मान क्या आ रहा है। देखो बच्चों, दो वर्त एक दूसरे को टच करते हो, ठीक है, तो उसके अंदर हम क्या कर सकते हैं। देखो दो वर्त किस किस तरीके से एक दूसरे को टच कर सकते हैं, तो एक संबंध तो बच्चों वहां पर यह लग सकता है आपका C1 C2 बराबर R1 plus R2, और दूसरा संबंध ये भी हो सकता है बच्चों आपका C1 C2 बराबर R1 minus R2। ठीक है, देखते हैं अपन दोनों से क्या रिलेशन सेम ही आ रहा है या कुछ अलग आ रहा है। ठीक है, पहले ये कर लेते हैं। इसके लिए अपन इसके सेंटर्स को लिखते हैं। देखो बच्चों माइनस ए कोमा जीरो ये C1 होगा। C2 की बात करें बच्चों जीरो कोमा माइनस बी ये दूसरे सर्कल का सेंटर है। R के बारे में बात करें बच्चों R1 बराबर so that will be equal to A square minus C, और R2 के बारे में बात करें बच्चों तो ये हो जाएगा हमारे पास कितना, that is B square minus C. ठीक है, तो ये सारी चीजें हमारे पास में आ गई है। इसका स्क्वायर भी कर देते हैं अपन ताकि रूट ना आए कहीं पर भी। देखिए C1 C2 का स्क्वायर मीन्स इन दोनों के डिस्टेंस फॉर्मूला लगाएंगे तो ये बनेगा A square plus B square बराबर R1 square, R1 square means A square minus C plus R2 square that is B square minus C, root इसमें भी नहीं आएगा, that is B square minus C and two R one R two, so two time R one R two कितना आ जाएगा बच्चों, A square minus C into B square minus C. ये पहले केस में आएगा। तो यहां पर भी देखो ए स्क्वायर बी स्क्वायर तो कट जाएगा, तो माइनस टू सी इस साइड में ले आए तो यहां पर माइनस का टू सी हो जाएगा प्लस टू सी बराबर two time root over A square minus C into B square minus C. इधर देखते हैं, देखो इसमें और इसमें क्या फर्क आएगा बच्चों, सिर्फ यहां पर साइन का फर्क रहेगा, पर ये चीज सेम रहेगी बिल्कुल as it is. R one square plus R two square ये भी बिल्कुल सेम रहेगा। तो इस टू सी को इधर लाएंगे तो ये तो टू सी ही होगा, बस minus two R one R two तो यहां पर आ जाएगा minus two into A square minus C into B square minus C. और वैसे भी देखो बच्चों, अगर इस टाइप से क्वेश्चन पूछा गया तो आपको दोनों केस करने की कभी जरूरत नहीं है। इसका मतलब यही होगा कि सेम ही आंसर आएगा दोनों से, अगर उसने एक्सटर्नली इंटरनली कुछ भी नहीं दिया गया है तो। यहां भी टू कट जाएगा बच्चों, इधर भी टू कट जाएगा। फिर से स्क्वायरिंग करेंगे बहुत साइड, तो देखो इधर प्लस है इधर माइनस है, लेकिन स्क्वायरिंग करते ही माइनस साइन हट जाएगा। तो अब चाहे किसी का भी करो आप, आपको यही मिलेगा सी स्क्वायर बराबर A square minus C into B square minus C. इधर रूट हटेगा, ये माइनस साइन हट जाएगा और उधर सी का स्क्वायर हो जाएगा। फिर से देखो बच्चों इसका क्या करते हैं अपन लोग, इसका अपन सिंप्लीफाई करते हैं। सो हमें मिलेगा A square B square minus A square C minus B square C plus C square. तो ये सी स्क्वायर से सी स्क्वायर कट जाएगा और सी स्क्वायर कटने के बाद में इस वाली टर्म को इधर ले आते हैं, A square C plus B square C बराबर ए स्क्वायर बी स्क्वायर। अब एक काम करते हैं बच्चों, इस पूरे रिलेशन को अपन डिवाइड कर देते हैं किससे, A square B square C, तीनों टर्म से डिवाइड करेंगे। देखो क्योंकि अपने डिवाइड में चाहिए तो ए स्क्वायर और सी दोनों कटेंगे तो यहां बचेगा वन बाई बी स्क्वायर, इसमें बी स्क्वायर और सी कट जाएंगे दोनों तो यहां बचेगा वन बाई ए स्क्वायर, और इधर बच्चों ए स्क्वायर और बी स्क्वायर कट जाएगा तो वन अपॉन सी बचेगा। देखो बच्चों सी के अंदर स्क्वायर नहीं है, ध्यान से देखना यहाँ पर है ना, सी में पावर वन है और ए स्क्वायर और बी स्क्वायर इसमें पावर ए और बी में कितनी है टू, तो इधर तो वन बाई सी आएगा और इधर one by A square plus one by B square, और यही पूछा है हमसे। और वन बाई सी और वन बाई सी स्क्वायर दोनों ऑप्शन दिए, बहुत सारे बच्चे इसमें गलती कर सकते हैं वन बाई सी स्क्वायर पर टिक करके, लेकिन बच्चों आंसर पहला होगा that is one by C. Clear है सभी को? तो ये काफी अच्छा एक मतलब वो लॉजिकल क्वेश्चन रहा आपका। आगे बात करते हैं question number eleven. Question number eleven में देखिए हमें करना है क्या, आइए इसके बारे में डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन में आपको कहा गया है कि P A and P B are the are drawn to the tangents, P and P B are drawn to the circle. देखो एक सर्कल है बच्चों जिसके ऊपर दो टेंजेंट्स आपको ड्रॉ करनी है, एक पी ए है दूसरी पी बी है, ठीक है ना, ये भी स्पर्श कर रही है यहाँ पर, एक तो ए पर दूसरी आपकी बी पर। आगे क्या कहा गया है कि सर्कल का सेंटर है बच्चों जीरो कॉमा जीरो, और साथ में बच्चों आपको ये भी कहा गया है कि इसकी जो रेडियस है बच्चों वो कितनी है, दो है, ठीक है ना, क्वेश्चन में दिया गया है। ये टेंजेंट्स है तो ये परपेंडिकुलर उधर भी ड्रॉ कर सकते हो, मैंने ऊपर की तरफ कर लिया है। आगे देखते हैं, then the locus of the point P, तो बच्चों हमें इस पॉइंट पी का लोकस फाइंड आउट करना है, इसको एच कोमा के मान लिया जिसका लोकस हमें फाइंड आउट करना है। If the triangle P A B J equilateral triangle, यदि त्रिभुज पी ए बी एक समबाहु त्रिभुज है, ठीक है, तब आपको ये काम करना है। पी ए बी मतलब ये जो ट्राइंगल बनेगा बच्चों आपका पी ए बी, ये एक इक्विलेटरल ट्राइंगल बनना चाहिए, ठीक है। देखो बच्चों अगर ये इक्विलेटरल ट्राइंगल है आपका, ठीक है, कौन सा ये ट्राइंगल अगर आपका इक्विलेटरल है, इसका मतलब इसके सारे एंगल 60 डिग्री के होंगे, तो ये एंगल भी 60 डिग्री का होगा, ठीक है। इसको इसके सेंटर्स के साथ जब आप ज्वाइन करोगे तो ये आ, आपको पता होगा एंगल बाइसेक्ट होता है हमेशा, तो ये ऊपर का जो एंगल होगा ये कितना होगा बच्चों, 30 डिग्री का। ये 30 डिग्री इधर से अगर अपन आगे बढ़े, ये ट्राइंगल के बारे में अगर बात करें बच्चों, देखो मैं थोड़ा सा कलर चेंज करके आपको दिखा देता हूं। ये जो आपका ट्राइंगल है यहां से लेकर के ये वाला ट्राइंगल, इसके बारे में अगर बात करते हैं तो इसमें देखो कुछ चीजें अपने को पता है, क्या क्या, एक तो ये एंगल 30 डिग्री का है, एक ये लेंथ आपकी 2 है, ठीक है, और आपको क्या आ, ये पॉइंट पता है वो एच कोमा के, उसमें रिलेशन निकालना है। तो देखो इसको पॉइंट को नाम देते हैं सी, ठीक है, तो ए सी अपॉन सी पी, इसका रेशियो क्या होगा बच्चों, एसी क्या है देखो बच्चों 30 के ऑपोजिट, 30 के ऑपोजिट होती है परपेंडिकुलर, और पीसी क्या है बच्चों, सीपी क्या है, 90 के opposite hypotenuse, perpendicular by hypotenuse होता है sine theta, that is sine 30 degree, that is one by two. ठीक है, स्क्वायरिंग कर दीजिए, एसी स्क्वायर, एसी स्क्वायर है बच्चों 4, सीपी स्क्वायर, सी और पी के बीच की दूरी का स्क्वायर होगा बच्चों H square plus K square बराबर वन बाई टू का square one by four. H K को रिप्लेस कर दीजिए, आपका आंसर आ गया देखो x square plus Y square बराबर 16। ठीक है, यही है आपका आंसर। ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों आपका, फोर्थ ऑप्शन। क्लियर होगा सभी को। चलिए फिर आगे चलते हैं और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 12 के बारे में। आइए देखते हैं कि इस क्वेश्चन में हमें करना है क्या। क्वेश्चन नंबर 12 में देखो आपको दिया गया है कि if a circle of constant radius 3k passes through the origin and meet the coordinate axis at A and B। देखो एक वृत्त ऐसा है जो इस बिंदु से पास कर रहा है तथा कोऑर्डिनेट एक्सिस को A तथा B पर मिल रहा है, ठीक है ना, A और B के ऊपर मिल रहा है, ठीक है। इसकी रेडियस कांस्टेंट है बच्चों, that is 3k। अच्छा आप सबको पता होगा बच्चों आ, इसका जो डायमीटर होता है वो ए बी होता है। क्यों? क्योंकि ये जो एंगल है ये कितना है, 90 डिग्री, तो A B is the diameter. तो इसका जो मिड पॉइंट होगा, ठीक है, इसका जो मिड पॉइंट होगा इसके इधर वाली लेंथ भी 3k होगी, ये भी 3k, और क्योंकि सेंटर को इससे ज्वाइन करोगे तो ये लेंथ भी कितनी होगी बच्चों, 3k। सब 3k है, बहुत ही अच्छी बात है बच्चों। आगे चलते हैं, देखो meet the coordinate axis at B and B, then the locus of the centroid of the triangle O A B. तो देखो बच्चों ओ ए और बी इस ट्रायंगल का अपने को क्या करना है, सेंट्रोइड का लोकस फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो सेंट्रोइड को बच्चों मान लेते हैं अपन एच कोमा के है, ठीक है ना, G will be equal to जहां पर भी लाई करेगा इसके बीच में, ठीक है ना। अच्छा एच के यूज हो रहा है तो एक्स कोमा वाई मान लीजिए ना, क्योंकि क्वेश्चन में अपने को कहीं एक्स वाई दूसरी जगह पे है नहीं, तो इसको एक्स कोमा वाई ही मान लेते हैं। इसको मान लेते हैं बच्चों ए कोमा जीरो और इसको मान लेते हैं अपन जीरो कोमा बी। देखो सेंट्रोइड की वैल्यू कितनी आएगी, सबसे पहले अगर बात करें तो x will be equal to कितना आने वाला है, देखो x का मान x will be equal to आ रहा है हमारे पास a plus zero plus zero divide by three, that is a by three. ऐसे ही y कितना आएगा बच्चों, y आएगा अपने पास zero plus b plus zero by three, that is b by three, ठीक है। Squaring and adding, so x square plus y square will be equal to a square plus b square divide by nine.
ठीक है। अच्छा, ए बी क्या है बच्चों? ए बी है आपकी इन दो बिंदुओं के बीच की दूरी, ठीक है। तो इन दो बिंदुओं के बीच की दूरी कितनी है देखो बच्चों, ये भी थ्री के और ये भी थ्री के, तो that is six के। तो root over a square plus b square will be equal to कितना है आपके पास, a square plus b square बराबर सिक्स के। तो दोनों साइड अगर स्क्वायरिंग कर दें तो a square plus b square कितना आ जाएगा बच्चों, thirty six k square divide by nine, that is four k square. तो हमारा आंसर आ जाएगा x square plus y square बराबर फोर के स्क्वायर। ऐसा है ऑप्शन, वही होगा बच्चों आपका सही आंसर। कौन सा है? अगेन आपका फोर्थ ऑप्शन होगा x square plus y square बराबर फोर के स्क्वायर। हमें ओ ए बी के केंद्र का बिंदु पथ चाहिए था, ये ओ ए बी त्रिभुज है, इसके केंद्र का बिंदु पथ होगा आपका यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन, ठीक है। बाकी सब भी में अलग अलग है, यहाँ पर नाइन है, यहाँ पर टू है, यहाँ पर यहाँ पर फोर के स्क्वायर है, but x square minus y square, but हमें इसको स्क्वायर करके ऐड करना पड़ेगा, ठीक है ना, तब फोर के स्क्वायर आएगा। So that is only fourth option. Clear? चलिए बच्चों चलते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा है हमें, आइए इसके बारे में बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन हमें कह रहा है कि find the equation of the circle which cut the circle this orthogonally, ठीक है। एक तो इस सर्कल को ऑर्थोगोनली कट कर रहा है and the lines this is also orthogonally, और ये जो लाइंस है इसको भी ऑर्थोगोनली कट कर रहा है। तो सबसे पहले तो देखो बच्चों इस बात को समझिए कि कोई भी पेयर ऑफ लाइन को सर्कल ऑर्थोगोनली कैसे कट करता है, क्योंकि एक सर्कल सर्कल को कैसे करता है ये तो आप सबको पता है, बट पेयर ऑफ लाइन को कैसे करता है, तो उसके लिए पहले तो इस पेयर ऑफ लाइन के बच्चों आप फैक्टर्स कीजिए। देखिए एक्स को कॉमन ले लीजिए तो y माइनस टू और यहां से माइनस वन कॉमन लेंगे तो y माइनस टू, तो ये है बच्चों x minus one into y minus two बराबर जीरो। तो इसका मतलब क्या हुआ, एक तो x बराबर वन और दूसरी y बराबर दो, ये दो लाइन है आपकी, इसको ऑर्थोगोनली कट कर रहा है एक सर्कल, पेयर ऑफ लाइन है ना। देखो ये है आपके पास में एक कोई सर्कल, ठीक है ना, ये कोई दो लाइन्स है आपकी, एक तो है x बराबर वन और एक दूसरी है y बराबर टू। तो पहले बात कर लेते हैं बच्चों अपन y बराबर टू के बारे में कि y बराबर टू सर्कल को ऑर्थोगोनली कैसे कट कर सकती है। देखो y बराबर टू जैसे फॉर एग्जांपल बच्चों ये लाइन है, तो ये इस सर्कल को ऑर्थोगोनली कट कर रही है, इसका मतलब ये है कि बच्चों इस पॉइंट पर जो टेंजेंट होगी आपकी, ठीक है ना, इस पॉइंट पर जो टेंजेंट होगी उसके ये लाइन आपकी क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी, ठीक है, इसके क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी। ऐसे इधर वाली जो जो टेंजेंट होगी वो भी इसके साथ में भी ये परपेंडिकुलर होगी। इसका मतलब ये हुआ कि y बराबर टू जो होगा ना बच्चों वो इसका क्या होगा, वो इसका डायमीटर होगा, ठीक है। सिमिलरली बच्चों x बराबर वन भी इसका डायमीटर होगा, इसका मतलब ये होगा x इक्वल टू वन वाली जो लाइन है ये जब सर्कल को कट कर रही है, ठीक है ना, वो वहां पर उस पॉइंट पर जो टेंजेंट होगी ना उस टेंजेंट के परपेंडिकुलर है। इसका मतलब ये हुआ कि बच्चों ये दोनों इस सर्कल के डायमीटर है, और सर्कल के डायमीटर होने का मतलब ये हुआ कि ये आपको एक्चुअली सेंटर के कोऑर्डिनेट्स दिए गए हैं, that is one comma two.
आगे बात समझ में? चलिए अब देखो आपको इस सर्कल के सेंटर के कोऑर्डिनेट्स पता चल गए हैं, तो आप इसकी इक्वेशन निकाल सकते हो, that is x minus one का whole square plus y minus one का y minus two का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर। कितना आएगा, x square plus y square minus two x minus four y plus five minus r square बराबर जीरो। अब बात कर लेते हैं कि आर स्क्वायर कितना आएगा, ठीक है ना, आर की वैल्यू क्या आ रही है। उसके लिए आपको ये कहा गया है कि ये सर्कल इस सर्कल के साथ में ऑर्थोगोनली कट कर रहा है, और एक सर्कल दूसरे को ऑर्थोगोनली जब भी कट करता है तो उसमें क्या कंडीशन लगती है ये हम सबको पता है, that is two G one G two. तो यहाँ पर जी कितना है बच्चों, माइनस वन, उधर कितना है one, so two into one into one plus two F one F two, two F one F two कितना होगा, टू इंटू एफ वन की वैल्यू टू और एफ टू की वैल्यू है बच्चों माइनस टू, ठीक है ना, ये माइनस वन था, ठीक है ना, इसमें जी की वैल्यू कितनी आएगी माइनस वन, एफ की वैल्यू माइनस टू बराबर C one plus C two that is minus four plus वहां से सी टू कितना आ रहा है फाइव माइनस आर स्क्वायर. तो यहां से देखिए आर स्क्वायर की वैल्यू में पता चल जाएगी, minus two minus eight that is minus ten, r square को उधर ले गए, इधर बचेगा कितना बच्चों वन, और उधर से माइनस टेन आकर के plus ten, so r square will be equal to eleven, ठीक है ना। आर स्क्वायर की जगह इलेवन पुट कीजिए तो आपको मिलेगा सर्कल की equation x square plus y square minus two x minus four y five minus eleven that is minus six will be equal to zero, ठीक है। So x square plus y square minus two x minus four y minus six equal to zero, ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, ऐसा फर्स्ट ऑप्शन है। सो थर्टीन का जो सही आंसर होगा वो होगा आपका पहला ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए फिर आगे चलते हैं, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। इस ये जो पिछला क्वेश्चन था इसमें एक बहुत ही अच्छी चीज यूज हुई थी, ठीक है, जो आपने पता नहीं पढ़ी होगी या नहीं, कि एक पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन एक सर्कल के परपेंडिकुलर होने का क्या मीनिंग होगा। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं। Find the locus of the mid point of the chords of this circle which subtend 60 degree at the centre. देखो क्या है, find the locus of the mid point of the chord. देखिए एक कोई कॉर्ड बना लीजिए बच्चों इस टाइप से, ठीक है, इसके मिड पॉइंट का लोकस निकालना है एच कॉमा के का, ठीक है ना, मिड पॉइंट का locus. Find the locus of the mid point of the chord of the circle which subtend 60 degree at the centre. और आपको कहा गया है कि ये इसके सेंटर पर 60 डिग्री का एंगल बना रही है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, इसको इससे ज्वाइन कर देते हैं, ठीक है। ये 90 डिग्री होगा, ये पूरा एंगल 60 का है तो बच्चों ये 30 का होगा, that angle will be 30 degree.
ठीक है। चलिए इसका सेंटर के जो कोऑर्डिनेट्स है वो पता है बच्चों अपने को, that is one comma two, ठीक है। सेंटर के कोऑर्डिनेट्स अपने को पता है, that is one comma two. और बच्चों इसकी रेडियस भी अपने को पता होगी, रेडियस अपन निकाल सकते हैं इसकी one plus four plus eleven का root, r will be equal to four. तो रेडियस भी पता है अपने को फोर। ये सी है बच्चों, इस पॉइंट को नाम पी दे देते हैं, इसको नाम ए, इसको नाम बी, ठीक है। तो फिर से देखो बच्चों अपन क्या काम करते हैं, अपन सीपी अपॉन सी ए का रेशियो देखते हैं क्या होगा। सीपी क्या है देखो बच्चों, सीपी है 90 और 30 डिग्री को ज्वाइन करने वाली लाइन जो बेस होती है बच्चों आपकी, क्या होती है बेस। सी ए क्या है बच्चों, सी ए 90 के ऑपोजिट ये हाइपोटेनियस होता है बच्चों आपका, क्या hypotenuse, base upon hypotenuse will be cos 30 degree, और cos 30 degree की वैल्यू होती है बच्चों रूट थ्री बाई टू, ठीक है ना। Squaring on both side, CP का स्क्वायर कितना होगा बच्चों, h minus one का whole square plus k minus two का whole square divide by C A. C A बच्चों फोर है, फोर का square sixteen, that will be equal to three divide by four, यही होगा। ये कट जाएगा इससे चार बार, इसको सॉल्व कर लेते हैं, एच के को रिप्लेस कर दीजिए। So x square plus y square minus two x minus four y plus five, इधर प्लस ट्वेल्व, इधर आ जाएगा minus seven will be equal to zero. तो अगेन तीनों टर्म नेगेटिव, ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों ध्यान से देखो, देखे अच्छा x में टू और y में फोर, ये भी ध्यान रखें, x में टू y में फोर माइनस सेवन, ऐसा है बच्चों थर्ड ऑप्शन। सो फोर्टीन का जो सही आंसर है बच्चों that is third option. Clear होगा सभी को। चलिए फिर आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर। आइए देखते हैं इस क्वेश्चन में करना है क्या। The shortest distance from the line to the circle is equal to, देखो एक लाइन की एक सर्कल से शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगी, ठीक है। देखो एक सर्कल है आपका जिसका सेंटर है, इसको उधर ले जाए minus six comma plus eight, so that is three comma minus four, minus six plus हो जाएगा, plus eight minus three comma minus four, और इसकी रेडियस है बच्चों पांच, ठीक है। तो अपने एक काम करते हैं, सबसे पहले तो इसका जो सेंटर से ये जो लाइन है हमें पता नहीं अभी इसकी टेंजेंट है, इसको कट कर रही है या कैसी होगी, ठीक है ना। पहले चेक करते हैं इसकी सेंटर से इसके ऊपर परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी होगी, पी, ठीक है ना, उसी से पता चलेगा कि इसके बाहर होगा या अंदर होगा। सो सी पी की लेंथ कितनी है, ठीक है, इस पॉइंट की इस लाइन से perpendicular distance three into three nine minus sixteen minus twenty five divide by five, इसका मॉड।
कितना आएगा बच्चों, नौ माइनस सोलह माइनस सात और माइनस पच्चीस, that is minus बत्तीस, so plus thirty two by five. तो क्या बच्चों ये रेडियस से ज्यादा है क्या, सेंटर से परपेंडिकुलर डिस्टेंस सीपी है ना, सीपी क्या रेडियस से ज्यादा है क्या, तो सीपी तो आ रहा है थर्टी टू बाई फाइव और रेडियस कितनी थी बच्चों पांच, तो क्या पांच से बड़ा है, तो बिल्कुल, और पांच से बड़ा होने का मतलब ये हुआ कि बच्चों ये जो लाइन है ये इसके बाहर होगी, ठीक है ना। अगर ये इसके बराबर हो जाती तो इसको टच कर जाती, और अगर बच्चों सेंटर से परपेंडिकुलर डिस्टेंस रेडियस से कम हो जाती तो उस केस में ये इसको दो पॉइंट पर कट करती। तीन ही केस बनते हैं एक लाइन और एक सर्कल के रेस्पेक्ट में। अब आपको ये कहा गया है कि the shortest distance from the line to the circle, इसका मतलब ये हुआ कि बच्चों आपको इस पॉइंट की इससे दूरी निकालनी है, ये वाली दूरी फाइंड आउट करनी है। तो एक काम करते हैं बच्चों, अपन ने ये जो दूरी निकाली है ना सीपी, सी से लेकर के पी की जो दूरी, ठीक है ना, आपको ये डी निकालना है। तो आप डी बराबर कितना हो जाएगा सीपी माइनस are, इसमें से रेडियस को कम कर दीजिए, रेडियस ये है बच्चों बत्तीस बटे पांच और रेडियस है बच्चों हमारी पांच, पच्चीस सात बटे पांच, यही है बच्चों आपका आंसर। कौन सा ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन अगेन आपका सही होगा क्वेश्चन नंबर 15 के अंदर। क्लियर होगा सभी को। चलिए आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 16 के बारे में। आइए देखते हैं क्या कह रहा है हमें क्वेश्चन नंबर 16, इसके बारे में डिस्कस करते हैं। देखो आपको कहा गया है कि find the coordinate of the mid point of the chord which the circle this cut of the line x minus y plus two equal to zero. देखो आपको ये कहा गया है कि ये जो लाइन है, आ, सिंपल सी बात है कि लाइन की इक्वेशन है x minus y plus two equal to zero और ये है आपके पास में एक सर्कल, ठीक है। तो आपको ये कहा गया है कि ये जो लाइन है ये इस सर्कल को क्या कर रही है, ये इसको दो पॉइंट पे कट करेगी, क्योंकि कॉर्ड है तो दो पॉइंट पे कट करेगी और बॉल भी रहा है कि कट करेगी। तो find the coordinate of the mid point, तो इसके मिड पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स का निकालना है अपने को m, ठीक है ना, h comma k, ठीक है। तो ये निकालने के लिए तो देखो बहुत सारे तरीके लगा सकते हो बच्चों आप यहाँ पर। सबसे पहला तरीका तो ये कि आप इस दोनों पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स निकाल लीजिए, ठीक है। दोनों पॉइंट्स के जब कोऑर्डिनेट्स निकाल लेंगे, ठीक है, तो आपको जो पॉइंट मिलेगा, ठीक है, उन दोनों पॉइंट्स का जो मिड पॉइंट होगा वो आपका m हो जाएगा। एक तरीका ये हो गया बच्चों कि एक इक्वेशन आपको ये दे रखी है, एक इक्वेशन आप निकाल लीजिए, फिर दोनों को कंपेयर कर लीजिए, ठीक है। कंपेयर करने से आपको h comma k का रिलेशन मिल जाएगा। अब हम इक्वेशन कैसे निकालेंगे, तो t equal to S one से। तो चलिए अपन सोल्व करने वाले की बजाय अपना मैथमेटिकल जो सर्कल का जो कॉन्सेप्ट है वही यूज कर लेते हैं। T का मतलब होगा बच्चों यहाँ पर h x plus k y, और साथ में आएगा बच्चों plus two time x plus h, साथ में minus one time y plus k और माइनस थ्री। और एस वन का मतलब इस पॉइंट को इसमें पुट करना है बच्चों, h square plus k square plus four h minus two k minus three, ठीक है। तो देखो माइनस थ्री से माइनस थ्री गया, x का कोएफिशिएंट देखना बच्चों ध्यान से, h plus two time x, y का कोएफिशिएंट, y का कोएफिशिएंट आएगा बच्चों k minus one time y बराबर, बराबर में देखो क्या क्या टर्म्स आ रही है हमारे पास, h square plus k square plus four h plus two h, तो इसको इधर लाएंगे तो ये प्लस टू एच हो जाएगा बच्चों, प्लस टू एच। साथ में देखो बच्चों इधर है हमारे पास में माइनस के, उधर माइनस टू के, इसको इधर लेके आएंगे तो माइनस के हो जाएगा। एक इक्वेशन तो ये है। दूसरी इक्वेशन ये है देखो हमारे पास, इसको लिखते हैं माइनस एक्स प्लस वाई बराबर, ठीक है ना, एक्स और वाई को इधर ले आया मैं, तो माइनस एक्स प्लस वाई बन गया और इधर बच जाएगा आपके पास टू, ठीक है। अब ये भी आपके पास में इसी कॉर्ड की इक्वेशन है और ये आपको क्वेश्चन में दी गई है, ये भी इसी कॉर्ड की इक्वेशन है, ठीक है। तो एक काम कर लेते हैं बच्चों, यहां से इसको सॉल्व कर लेते हैं। h plus two divide by minus one will be equal to कितना आएगा बच्चों, k minus one divide by k minus one divide by k minus one divide by one will be equal to h square plus k square plus two h minus k divide by two. अब देखो यहां से हमारे को h और k में रिलेशंस मिल गए हैं, ठीक है, इनको सॉल्व करने से हमें h k की वैल्यूज मिल जाएगी जो भी हमसे पूछी गई थी, ठीक है ना। एक तरीका तो आपका ये हो सकता था इस क्वेश्चन के अंदर, इसको सॉल्व करेंगे अभी। इसके अलावा देखो आप एक तरीका और भी लगा सकते हो इसमें, हो सकता है कि उससे ज्यादा जल्दी आपके पास में आ जाए। एक तो देखो ये h कॉमा k इस लाइन के ऊपर स्थित है, ठीक है, तो इस लाइन को सेटिस्फाई करवा दीजिए, that is h minus k plus two बराबर जीरो, ठीक है। अब दूसरा जो है हमारे पास में आ, क्या हम कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं, देखो क्योंकि हमें ये पता है कि ये वाली जो स्लोप है और इस लाइन की जो स्लोप है वो दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होगी। ये स्लोप अपन कैसे निकालेंगे, ये पॉइंट अपने को पता है माइनस टू कॉमा वन, और यहां पर आप क्या कर लीजिए, यहां पर आप इसकी स्लोप का फॉर्मूला लगा दीजिए, तो स्लोप का फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है। तो यहां पर आपके पास में क्या आ जाएगा आपके सामने, आ, इसकी स्लोप और इसकी स्लोप हमें पता है एम वन एम टू बराबर माइनस वन, दूसरा रिलेशन आ जाएगा। ये आपका तीस, आ, दूसरा तरीका हो सकता है इसी क्वेश्चन को सॉल्व करने का, ठीक है। अच्छा, इस रिलेशन को आप सॉल्व कर सकते हो। इसके अलावा एक और बहुत ही इसमें सिंपल सा शॉर्टकट फॉर्मूला लगेगा, वो उस फॉर्मूले से देखो आप कैसे बहुत ही आसानी से निकाल सकते हो इन सब की बजाय, और वो तरीका देखो मैं आपको बताता हूं। देखो एक सिंपल सी बात है कि ये जो है आपके पास में ये जो माइनस टू कॉमा वन वाला जो पॉइंट है, ठीक है, इससे इस वाले पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट्स होंगे ना, तो ये रेखा और ये रेखा दोनों एक दूसरे के लंबवत होगी, और लंबवत होगी that means ये इस पॉइंट से इसके ऊपर फुट ऑफ परपेंडिकुलर है बच्चों, और फुट ऑफ परपेंडिकुलर का फॉर्मूला तो आप सबको पता है कि कैसे कैलकुलेट करते हैं किसी भी पॉइंट का foot of perpendicular. So x plus two divide by इस लाइन का x coefficient बराबर y minus one divide by इसका y coefficient that is minus one, और this will be equal to minus इस पॉइंट को इसमें पुट कीजिए रेखा में, so that is minus two, y की जगह पर माइनस वन और साथ में है बच्चों प्लस टू डिवाइड बाई नीचे भी आ जाएगा बच्चों आपका टू, ठीक है ना। A square plus B square will be two, कितना आ जाएगा, ये कट जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, so that is one by two. तो x बराबर है बच्चों आपके पास में यहाँ से minus two plus one by two और y बराबर आ जाएगा बच्चों one minus one by two. Solve कर लीजिए दोनों को, minus three by two comma one by two, यही ऑप्शन आपको मिलेगा। और ऐसा सिर्फ और सिर्फ कौन सा ऑप्शन है बच्चों, माइनस थ्री बाई टू और plus one by two, third option है आपको जो दिया गया है। सो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का थर्ड ऑप्शन होगा बच्चों सही आंसर। क्लियर है सभी को? चलिए बच्चों फिर आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन के अंदर क्या करना है, आइए देखते हैं क्या बोला गया है। देखो सबसे पहले तो two concentric circles are such that the smaller divides the larger into two region of equal area. दो समकेंद्रीय वर्त, देखो दो समकेंद्रीय वर्त मींस जिनका केंद्र समान है, ठीक है, ये इसको बराबर एरिया में डिवाइड करता है, मतलब बच्चों ये भी ए है और ये भी ए है। If the radius of the smaller circle is two, बच्चों इसकी रेडियस आपको टू दी गई है और इसकी रेडियस आपको क्या करना है, इसकी रेडियस आपको निकालनी होगी, रेडियस निकालनी होगी या कुछ और करना होगा वो तो देखते हैं आगे क्या करना है। फिर आगे देखो, then the length of the tangents from the point P on the larger circle. अच्छा लार्जर सर्कल के ऊपर कोई पॉइंट है बच्चों P, इससे इसके ऊपर लेंथ ऑफ टेंजेंट आपको ये x निकालना है। तो चलिए बच्चों x निकालने के लिए हमें r चाहिए होगा, पहले r निकालते हैं। तो देखो बड़े सर्कल का जो एरिया होगा वो होगा बच्चों पाई आर स्क्वायर, और वो किसके बराबर है बच्चों, a plus a that is two A, ठीक है ना। बड़े सर्कल में छोटा भी आएगा बड़ा भी आएगा, है ना, दोनों एरिया आएंगे। छोटे सर्कल की का एरिया होगा बच्चों पाई इंटू टू का स्क्वायर, और वो बच्चों कितना है, सिर्फ ए है, इसका इसमें भाग दे दीजिए, देखो पाई से पाई कट जाएगा, ए कॉमन आकर के कट जाएगा, तो हमें आर स्क्वायर बराबर मिलेगा बच्चों four into two that is eight. R square आ गया हमारे पास। अब देखो बच्चों मैं एक काम करता हूं, एक नया डायग्राम बना रहा हूं इधर, इससे मेरे को इसके ऊपर लेंथ ऑफ टेंजेंट निकालनी है, ये एक्स, ठीक है, इसकी रेडियस मेरे को पता है that is to.
ठीक है, यह मेरे को निकालना है। इसकी रेडियस भी मुझे पता है, that is are. तो x निकालने के लिए क्या करना होगा, क्योंकि ये एंगल कितना होगा बच्चों 90 डिग्री, क्योंकि ये टेंजेंट है यहाँ पर। So x square plus four will be equal to r square. R square का मान 8 है बच्चों, तो एक्स स्क्वायर बराबर eight minus four that is four. So x का मान कितना आएगा 2। यही है आपका answer. Value of x will be 2। ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, थर्ड ऑप्शन। सो 17 का सही आंसर थर्ड ऑप्शन। क्लियर सभी को? चलिए फिर आगे चलते हैं बच्चों, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। क्या है क्वेश्चन नंबर 18, देखिए क्या कह रहा है हमें। Circle touch the bisector of the first and third quadrant at the origin. देखिए सबसे पहले इस बात को समझिए, फर्स्ट एंड थर्ड क्वाड्रेंट के बाइसेक्टर का क्या मतलब हुआ बच्चों। बाइसेक्टर का मतलब एक ऐसी लाइन जो फर्स्ट क्वाड्रेंट को भी दो बराबर भागों में बांट दे और थर्ड क्वाड्रेंट को भी दो बराबर भागों में। तो ऐसा होगा बच्चों आपके पास में कौन सा लाइन, y बराबर x, ठीक है ना। Y बराबर x quadrant को क्या करेगा, दोनों क्वाड्रेंट को, पूरे क्वाड्रेंट को दो बराबर भागों में बांट देगी। तो ये होगी आपके पास में क्या, टेंजेंट या बाइसेक्टर। ए सर्कल टच, एक सर्कल इसको टच कर रहा है of the first and third quadrant at the origin. कौन से पॉइंट पर, ओरिजिन पे इसको टच कर रहा है बाइसेक्टर को। बहुत ही अच्छी बात है बच्चों। And passes through the point two comma zero, और ये जो सर्कल है बच्चों हमारे ये टू कॉमा जीरो से पास कर रहा है, ठीक है। Then the equation of the circle, तो हमें क्या करना है बच्चों, हमें इस सर्कल की इक्वेशन फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो देखिए अपन इसमें क्या कॉन्सेप्ट लगाएंगे, इसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो देखो बच्चों इसमें अपन करेंगे यहाँ पर सबसे पहले तो ये जो, क्योंकि हमने बात की थी कि कौन सी लाइन है, ये लाइन है हमारे पास में y बराबर x। तो अपन इसमें क्या कॉन्सेप्ट यूज करने वाले हैं, इसमें अपन कॉन्सेप्ट यूज करेंगे फैमिली ऑफ the circle का कॉन्सेप्ट। कैसे देखो, क्योंकि जब भी आपको एक सर्कल के ऊपर एक किसी पॉइंट पता हो और उसके ऊपर एक लाइन की इक्वेशन पता हो, ठीक है, तो वहां से आप एक सर्कल की इक्वेशन लिख सकते हो जिसको हम कहते हैं पॉइंट सर्कल। तो यहाँ पर इस पॉइंट ओरिजिन पर, इस पॉइंट ओ पर सर्कल की इक्वेशन होगी बच्चों आपकी x square plus y square, x minus zero का whole square plus y minus zero का whole square, s plus lambda time of L. L क्या है हमारे पास में इस लाइन की equation, that is x minus y बराबर जीरो। इससे आपको क्या मिलेगा, इससे आपको इस पॉइंट से पास, इस पॉइंट पर स्पर्श करने वाले सभी वर्तों की इक्वेशंस मिल जाएगी। जैसे जैसे लैम्डा चेंज होगा, जैसे एक ये सर्कल होगा, एक ये होगा, एक ये होगा, इन सभी सर्कल की इक्वेशन। तो हमें वो सर्कल चाहिए इनमें से जो टू कॉमा जीरो से पास कर रहा हो, तो इसको टू कॉमा जीरो से पास करवा दीजिए बच्चों, आपका आंसर आ जाएगा सीधा।
एक्स स्क्वायर की जगह टू पुट करेंगे, so that is four plus zero plus two time lambda बराबर जीरो। सो लैम्डा की वैल्यू मिलेगी बच्चों यहाँ से अपने को माइनस टू, ये वैल्यू माइनस टू इसमें वापस सब्सटीट्यूट करते हैं तो देखिए हमारा आंसर आएगा x square plus y square minus two x plus two y बराबर जीरो। और ऐसा ऑप्शन देखिए हमें दिया गया है minus two x plus two y, that is second option. So question number eighteen का जो सही आंसर है बच्चों हमारा वो कौन सा ऑप्शन होगा बच्चों, सेकेंड ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की ओर। देखिए इस क्वेश्चन में करना है क्या, If A comma 1 by A, B comma 1 by B, C comma 1 by C and D comma 1 by D are four distinct points on a circle of radius 4 unit, then A B C D is equal to. तो एक काम करते हैं देखो, आ, क्योंकि जब भी अपने को बिंदु दिए होते हैं तो अपन जनरली यही काम करते हैं, हम एक सर्कल की इक्वेशन मानते हैं general, x square plus y square plus two g x plus two f y plus c equal to zero. ठीक है, अब देखो जो चारों पॉइंट्स दे रखे हैं ना आपको एक ही टाइप के दिए गए ना, एक सिमेट्रिक टाइप के दिए गए, a comma one by A, b comma one by B, c comma one by C और d comma one by D. तो अपन क्या करते हैं, एक जनरल पॉइंट लेते हैं t comma one by t, ठीक है, जहां पर t की जो वैल्यूज हो जाएगी आपके सामने वो क्या क्या हो जाएगी, a b c और d। A put करोगे तो पहला पॉइंट आ जाएगा, b put करोगे तो दूसरा, c तीसरा और d चौथा। तो क्योंकि ये जो चार पॉइंट्स है are the four distinct points on a circle, ठीक है, इस सर्कल के ऊपर स्थित है, तो इस सर्कल को संतुष्ट करेंगे ये चारों पॉइंट्स, तो ये चार आ, ये चारों पॉइंट संतुष्ट करेंगे तो अपन क्या करते हैं, ये टी वाला जो पॉइंट है इसको संतुष्ट करवा देते हैं, जहां पर टी की चार डिफरेंट वैल्यूज हो जाएगी हमारी ए बी और सी और डी। तो इसको इसमें संतुष्ट करवाते हैं, देखिए क्या मिलेगा, t square plus one by t square plus two g t plus two f by t और प्लस सी बराबर जीरो। इसको सॉल्व करते हैं, देखो क्या मिल रही है हमें, एलसीएम लेंगे, टी स्क्वायर एलसीएम आएगा तो यहां बनेगा टी की power four plus one plus two g t cube plus two f t plus c t square बराबर जीरो। ठीक है, टी स्क्वायर जीरो के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा जो डिवाइड में है, तो ये इक्वेशन आ जाएगी हमारे पास। अच्छा ये देखिए क्या है बच्चों, ये टी के अंदर एक चार डिग्री का समीकरण है जिसके अंदर टी की चार डिफरेंट वैल्यूज है ना, डिस्टिंक्ट पॉइंट। देखो अपने को यहाँ पर दे रखा था ना डिस्टिंक्ट पॉइंट से चारों, इस टी की चार डिफरेंट वैल्यूज है और अपने को क्या करना है, उन चारों वैल्यूज का प्रोडक्ट पूछा गया है। इसका मतलब ये हुआ कि इसकी जो चार डिफरेंट वैल्यूज है वो चार क्या है बच्चों, इस चार डिग्री के इक्वेशन के रूट से आपके ए बी सी और डी। तो आपसे प्रोडक्ट ऑफ रूट पूछा गया है, तो product of root A B C D बराबर कितना होगा बच्चों, ठीक है ना, क्या होता है देखो, माइनस प्लस माइनस प्लस, तो प्लस साइन के साथ में कांस्टेंट टर्म, इसके अंदर कांस्टेंट टर्म है बच्चों आपके पास वन डिवाइड बाई टी की पावर फोर का coefficient that is also one, so आपका आंसर आएगा वन। अब आप कहेंगे कि सर अगर इसी से आंसर आ गया हमारा वन थर्ड ऑप्शन, तो फिर अपने को ये फोर क्यों दिया गया है? तो ये बच्चों आपको कंफ्यूज करने के लिए दे देते हैं कई बार, ताकि आप क्वेश्चन के अंदर अपना टाइम वेस्ट करें, ठीक है, और आपको उसमें जितना ज्यादा टाइम वेस्ट होगा, ठीक है, उतने ही आप एग्जाम में कम क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हो। तो आपको हमेशा अपने कॉन्सेप्ट्स के ऊपर जाना है, ठीक है, कि मैं इसमें जो कॉन्सेप्ट लगा रहा हूं बस वो कॉन्सेप्ट मेरा सही है, ठीक है। तो जो डेटा हो सकता है क्वेश्चन में कोई ऐसा डेटा दिया हुआ हो जिसका कोई यूज नहीं हो रहा हो, क्लियर है। जनरली सभी डेटा का यूज होते हैं, बट कई बार ऐसे कंफ्यूजन के लिए आपको कुछ डेटा एक्स्ट्रा दे दिए जाते हैं। चलिए आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की ओर। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी और क्या करना है हमें इस क्वेश्चन में। A straight line with slope two and y intercept five, देखिए ये है ना इसी का पार्ट है, वाई इंटरसेप्ट फाइव। इसका मतलब क्या हुआ कि इक्वेशन क्या है बच्चों, y बराबर टू एक्स प्लस फाइव, ठीक है। Slope two and y intercept five touch the circle, वो इस सर्कल को टच कर रही है, ठीक है। uh, यहां पर आपको एक वैल्यू दी गई है that is c. At a point Q, उस कौन से पॉइंट के ऊपर वो टच कर रही है, तो वो पॉइंट है बच्चों आपके पास में Q पर। ये जो लाइन है इसको पॉइंट Q पे टच कर रही है। Then the coordinates of the point Q, तो पॉइंट Q के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे इसके बारे में आपको बताना है। क्लियर है बच्चों? चलिए तो एक काम करते हैं अपन, अपने को इस सर्कल का सेंटर तो पता है कितना है बच्चों, that is minus eight comma minus छह, ठीक है। अपन क्या करते हैं, इस पॉइंट से इसके ऊपर फुट ऑफ परपेंडिकुलर निकाल लेते हैं। जो फुट ऑफ परपेंडिकुलर होगा वही आपके पास में पॉइंट Q हो जाएगा। तो मान लेते हैं कि इसके पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट x comma y है, तो क्या करेंगे, x minus x one divide by x का कोएफिशिएंट दो बराबर y plus six divide by y का कोएफिशिएंट। देखो बच्चों इस y को इधर लेके आना पड़ेगा, तो ये माइनस वाई बराबर जीरो हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। तो y का कोएफिशिएंट माइनस एक बराबर फुट ऑफ परपेंडिकुलर सिर्फ माइनस साइन पुट करते हैं point minus eight comma six, so minus sixteen plus six plus five और डिवाइड बाई चार और एक पांच, ऐसा मिलेगा अपने को। Minus sixteen plus six will be minus ten plus five, that is minus five divide by minus minus plus five, तो ये कितना आ जाएगा बच्चों, वन हो जाएगा, ठीक है। इसको सॉल्व कर लीजिए। सो x plus eight बराबर टू है बच्चों एक वैल्यू तो, और एक है y plus six बराबर माइनस वन।
एक्स कोऑर्डिनेट आएगा बच्चों यहाँ से अपना माइनस सिक्स और वाई कोऑर्डिनेट आएगा minus seven. So minus six comma minus seven ऐसा ऑप्शन हमें दिया गया है क्वेश्चन के अंदर, that is fourth option. Again देखिए सी आपको नहीं दिया गया था और आपको उसकी जरूरत भी नहीं है, ठीक है, तो फोर्थ ऑप्शन आपका ट्वेंटी के अंदर हो जाएगा आपका सही आंसर। चले आगे, अगला क्वेश्चन है बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। आइए देखते हैं करना है क्या इसमें। From three comma four chords are drawn to the circle this, then the locus of the mid points of the chords is. देखो तीन कोमा चार से इसके ऊपर कॉर्ड्स ड्रॉ करनी है, आप बहुत सारी कॉर्ड्स ऐसे ड्रॉ कर सकते हो। मैंने एक कॉर्ड ड्रॉ कर ली कोई भी जनरल, इसके मिड पॉइंट का आपको पॉइंट्स बिंदु पथ बताना है, लोकस बताना है, और ये पॉइंट आपको दिया गया है तीन कोमा चार से। तो देखो एक कॉर्ड का मिड पॉइंट अगर एच कोमा के है तो उसकी इक्वेशन क्या होती है बच्चों, T equal to S one. लगाइए इसमें टी कितना आएगा, H X plus K Y minus two time X plus H बराबर H square plus K square minus four H. अच्छा, ये कोड आपको कहा गया है कौन से बिंदु से पास करिए, तीन कॉमा चार से, तो इसमें x और y को तीन कॉमा चार पुट कर दीजिए, क्योंकि ये सारी कॉर्ड्स जितनी भी आएगी इस टाइप की वो तीन कॉमा चार से पास कर रही है। So three H plus four K minus two into three that is six minus two H बराबर H square plus K square minus four H. कितना आ जाएगा, इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखो एच के को पुट कर देते हैं पहले तो एक्स वाई से, so X square plus Y square, H की टर्म को इधर ले आते हैं, देखो इधर है प्लस एच, इधर आकर के हो जाएगा minus H, so minus five X, Y की जो टर्म है अपने पास में इधर फोर के है, इधर आके माइनस फोर वाई, और कांस्टेंट टर्म को भी इधर ही लेके आना है, इधर माइनस सिक्स है, इधर आकर के हो जाएगा प्लस सिक्स, तो दोनों नेगेटिव और सी पॉजिटिव, ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, तो सी सभी में पॉजिटिव और दोनों negative, so minus five X minus four Y, ऐसा है बच्चों आपका पहला ऑप्शन। सो ट्वेंटी वन का जो सही आंसर है that is option number one. Clear है सभी को? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की ओर। चलिए अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू के बारे में। A rhombus is inscribed in the region common to the two circles this and this with two of its vertex on the line joining the centers of the circle then area. तो देखिए जैसे मैंने कहा कि इस इंस्क्राइब वर्ड को आपको बड़े ही ध्यान से देखना है। सबसे पहले तो एक सर्कल मैंने कोई भी ड्रॉ किया बच्चों, देखो पहले वाले सर्कल का सेंटर है बच्चों टू कॉमा जीरो पर, और इसकी रेडियस क्या है बच्चों, इसकी रेडियस की बात करेंगे तो four plus twelve that is four, R will be R one will be equal to four. ऐसे दूसरे का सेंटर देगा बच्चों मैंने, दूसरे का सेंटर कितना है मेरे पास में माइनस टू कॉमा जीरो, तो माइनस टू कॉमा जीरो बच्चों कहीं इधर होगा।
भाई टू कॉमा जीरो ये है। अच्छा इसकी रेडियस चार है, ठीक है, तो टू कॉमा जीरो और माइनस टू कॉमा जीरो, इसका मतलब ये हुआ कि बच्चों माइनस टू कॉमा जीरो तो यहीं पे होगा, तभी तो रेडियस फोर होगी। तो ये पॉइंट है बच्चों आपके पास में माइनस टू कॉमा जीरो दूसरे सर्कल का सेंटर। और इसके रेडियस की बात करें तो are to की जब बात करेंगे तो are to की वैल्यू भी फोर आ रही है, फोर कैलकुलेट कर लीजिए, फोर प्लस ट्वेल्व सिक्सटीन। अच्छा ये सिक्सटी, इसकी रेडियस फोर है बच्चों, इसका ये सेंटर ये है और फोर रेडियस है बच्चों, मतलब ये यहां से पास करेगा, इसका मतलब कुछ ये ऐसा सर्कल होगा। तो एक सर्कल दूसरे के सेंटर से पास कर रहा है, पहली बात, ठीक है ना, एक सर्कल दूसरे के, यह हमें जो क्वेश्चन में डेटा है उस डेटा से पता चल चुका है। अब इसके कॉमन रीजन में हमें रोम्बस बनाना है, तो यहां पर देखिए बच्चों को बहुत सारे ऐसा लगता है कि या तो बहुत सारे रोम्बस हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन देखो बच्चों ये इंस्क्राइब वर्ड जो है ना, इसने आपको ये बता दिया कि इसके जो चारों वर्टेक्स है ना, ये इन सर्कल्स के ऊपर भी लाई करने चाहिए। तो आपको ये कहा गया है कि दो वर्टेक्स आपकी सेंटर्स को ज्वाइन करने वाली लाइन पर है, इसका मतलब एक वर्टेक्स ये होगा और दूसरा जो वर्टेक्स होगा बच्चों हमारे पास में, ठीक है, वो कौन सा होगा, एक तो ये होगा और दूसरा वर्टेक्स हमारा ये रहेगा। दो फिक्स हो गए। अच्छा ये लाइन हॉरिजॉन्टल है और हमें बच्चों ये पता होता है क्या कि इसके जो आपके डायगोनल होते हैं वो परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करते हैं, मींस जो दूसरा जो ये एक डायगोनल ये है, ठीक है, जो, जो, तो जो दूसरा जो डायगोनल होगा, ठीक है, वो आपके पास में कहां पर होगा, वो आपके सामने इस लाइन के वर्टिकल होगा और इसकी जो कॉमन कॉर्ड है बच्चों वो इसकी वर्टिकल लाइन है। इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो दूसरे जो दो पॉइंट है बच्चों वो ये वाले होंगे, तो आपका जो रोम्बस होगा वो ये रोम्बस ही बनेगा, इसके अलावा और नहीं बनेगा, ठीक है। With two of its vertices on the line joining the centers of the circle, then the area of the rhombus, ठीक है, तो रोम्बस का एरिया क्या होगा उसके बारे में अपने को बात करनी है। क्लियर है? चलिए सो बात करते हैं। देखें अब अगर, अगर हम बात करें इसके अंदर, अच्छा किसी को ऐसा कंफ्यूजन हो कि सिर्फ आ, हो सकता है कि ये जो दो सेंटर्स वाले थे ये दोनों वर्टेक्स ऐसे बन जाए, मतलब ठीक है ना, एक वर्टेक्स यहां पर एक यहां पर और ऐसा रोम्बस बन जाए, ठीक है बच्चों, तो ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना। और वैसे भी आप देख सकते हो ये पॉसिबल इसलिए नहीं है क्योंकि ये जो लेंथ है ना ये फोर है, ठीक है, तो इसमें अगर आपको फोर लेंथ पर जाना है तो इस सर्कल की रेडियस तक जाना पड़ेगा, तो आप यहां पहुंच जाओगे और यहां पहुंच जाओगे तो फिर इसको इधर ज्वाइन करना पड़ेगा, तो ट्राइंगल ही बनेगा, फिर रोम्बस नहीं बनेगा। इसलिए ये वाला केस भी अगर किसी के दिमाग में आ रहा हो तो ये केस भी नहीं हो सकता है। अब इसका एरिया पूछा गया, इसका एरिया आप बड़े आसानी से निकाल सकते हो। इसकी कॉमन कॉर्ड की इक्वेशन क्या होगी, S one minus S two बराबर जीरो।
ठीक है, S one minus X two में x square y square cut जाएगा, four plus four eight x बराबर जीरो मीन्स एक्स बराबर जीरो। जब इस सर्कल में आप x को जीरो पुट करो, किसी में भी पुट कर दीजिए, x को जीरो पुट करेंगे तो y square की वैल्यू दोनों केस में ट्वेल्व आ रही है, सो y बराबर आ जाएगा बच्चों रूट ट्वेल्व। Y की वैल्यू रूट ट्वेल्व आने का मतलब बच्चों ये पॉइंट है जीरो कॉमा रूट ट्वेल्व, ये पॉइंट है बच्चों zero comma minus root twelve, ये points minus two comma zero, two comma zero. तो एरिया ऑफ the rhombus क्या होता है, one by two into D one into D two, कितना आएगा one by two D one, D one two comma zero की माइनस टू कॉमा जीरो से डिस्टेंस फोर, और रूट ट्वेल्व की माइनस रूट ट्वेल्व से टू रूट ट्वेल्व, टू से टू कट जाएगा, सो आंसर आएगा फोर रूट ट्वेल्व। अब ऐसा कोई ऑप्शन आपको अभी तो नहीं दिखाई दे रहा है, बट रूट थ्री में ऑप्शन है तो रूट ट्वेल्व को लिख सकते हो, फोर इंटू थ्री, फोर का रूट टू हो जाएगा, सो एट रूट थ्री ये हो जाएगा बच्चों आपका स्क्वायर यूनिट के अंदर, क्योंकि एरिया है। और अगेन ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, फर्स्ट ऑप्शन। सो 22 का जो सही आंसर होगा that is first option. चले आगे, चलिए आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की ओर। देखो the angle between the tangents from the origin, देखो एक सर्कल है जिसका सेंटर है बच्चों सात कोमा माइनस वन, ठीक है ना, सेवन कोमा माइनस वन, इसके रेस्पेक्ट में इसकी रेडियस पांच है बच्चों, ठीक है, सर्कल की जो रेडियस है वो कितनी है, पांच है, ठीक है। तो seven comma minus one origin कहीं पर इधर होगा लग रहा है, चलिए मान लेते हैं कि ये ओरिजिन यहाँ पर है कहीं पर, ठीक है, नीचे भी हो सकता है क्योंकि सेवन को माइनस वन एक सर्कल के बाहर होगा, इतना पता चल गया, ठीक है। रूट ओवर एस वन भी कैलकुलेट करोगे तो कितना आ रहा है, पॉजिटिव, सर्कल के बाहर एक पॉइंट है, ठीक है। इससे इसके ऊपर टेंजेंट्स ड्रॉ करनी है, ठीक है। The angle between the two tangents from the origin to this circle is equal to, तो एक चीज देखिए ध्यान से बच्चों, यहां पर ये जो सेंटर है सेवन कोमा माइनस वन और ये ओरिजिन है, इसके बीच की अगर अपन डिस्टेंस निकालें तो ये डिस्टेंस कितनी आ रही है बच्चों, ये डिस्टेंस आ रही है root fifty, forty nine plus one root fifty, that means five root two. और फाइव रूट टू अगर इसकी रेडियस पांच है और ये डिस्टेंस फाइव रूट टू आ रही है, इसका मतलब ये हुआ कि बच्चों ये जो पॉइंट है ये कहां पर होगा, वो इसके डायरेक्टर सर्कल पे होगा, और डायरेक्टर सर्कल पे है तो फिर बच्चों आपको इसको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि डायरेक्टर सर्कल से किसी भी बिंदु से अगर वर्त के ऊपर स्पर्श रेखाएं खींची जाए तो उनके बीच का जो कोण होता है वो कितना होता है बच्चों, 90 डिग्री। क्लियर है? अगर ये नहीं होता 90 डिग्री तो फिर अपन पूरा कॉन्सेप्चुअली जाते, इस पॉइंट से पास होने वाली स्पर्श रेखा का समीकरण लिखते, फिर उसकी सेंटर से परपेंडिकुलर डिस्टेंस को रेडियस के बराबर करते, फिर वहां से m निकालते, फिर m आने के बाद में दो m की वैल्यूज आती, वहां से वहां पर उनके बीच का एंगल निकालते। बट क्योंकि ये डायरेक्टर सर्कल है तो आपको ये सारी चीजें करने की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। क्लियर है? चलिए फिर आगे चलते हैं, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 24 की ओर। देखते हैं इस क्वेश्चन में करना है क्या।
Six comma zero, zero comma six, seven comma seven are the vertices of the triangle, then, uh, of the circle inscribed in the triangle has the equation. देखो circle inscribed in the triangle, circle क्या है, इंस्क्राइब्ड किया गया है ट्रायंगल के अंदर, मतलब सर्कल ट्रायंगल के अंदर है बच्चों, मतलब क्या, ये इन सर्कल है आपका, ये क्या है, इन सर्कल। ये पॉइंट्स आपको दिए गए हैं सेवन कॉमा सेवन, ये रफ डायग्राम है, ठीक है, आप ऐसा ना समझिए कि सिक्स कॉमा जीरो और जीरो कॉमा सिक्स एक हॉरिजॉन्टल लाइन पे कैसे आ सकते हैं, that is a rough diagram. Clear बच्चों? इसका समीकरण निकालने के लिए अपन क्या करते हैं, इसकी सबसे पहले तो क्या कर लेते हैं, सबसे पहले तो अपन इसकी, अ, सेंटर के कोऑर्डिनेट निकाल लेते हैं। उसके लिए अपन इन सेंटर का फॉर्मूला लगाएंगे, क्योंकि तीनों पॉइंट्स जब दिए हुए होते हैं तो इन सेंटर का फॉर्मूला ही हमारे पास सबसे बड़ा हथियार होता है। आइए उस हथियार का यूज करते हैं यहाँ पर और देखते हैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। तो यहाँ पर देखिए हमें क्या दिया गया है, अ, ये तीन पॉइंट्स है, तो इन सेंटर का फॉर्मूला लगाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ पर ये सारी डिस्टेंसेज निकालनी पड़ेगी। Six, thirty six plus thirty six that is six root two, ये लाइन आ जाएगी बच्चों। Seven minus six one, seven minus zero forty nine, root fifty, root fifty होता है बच्चों, फाइव रूट टू, कितना होगा, five root two. Seven minus zero, seven minus six, ये भी होगा बच्चों फाइव रूट टू। चलिए बात करते हैं इसके अंदर एक्स कॉमा वाई या सेंटर अल्फा कॉमा बीटा की। देखिए जीरो गुणा five root two will be zero, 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 x coordinate zero, इसके साथ मल्टीप्लाई हुआ, six into five thirty root two, six into five seven into six forty two root two, divide by, divide by पांच और पांच दस और छह सोलह रूट टू, तो ये रूट टू तो भाग गया, कितना आएगा तीस प्लस बयालीस, दो चार और तीन सात बटे सोलह, आठ का भाग जाएगा नौ अंटी बहत्तर, आठ दो सोलह, नाइन बाई टू। अच्छा सिमेट्रिक पॉइंट होंगे देखो, क्योंकि, अ, सिक्स जीरो और सेवन इसमें थे और इसमें क्या हो रहा है, इसमें सिर्फ इधर सिक्स और इधर जीरो आ रहा है, ऑपोजिट साइड तो सेम है, उधर सेवन है, तो वाई कोऑर्डिनेट भी यही आएगा, अल्फा भी आ रहा है और बीटा भी आपके पास यही आएगा। क्यों? क्योंकि इधर भी वही डेटा है, देखो सिक्स रूट वाई के अंदर जीरो गुणा फाइव रूट टू और इधर से six comma five root two और ये तो सेम है, तो वाई कोऑर्डिनेट भी सेम आएगा। तो alpha and beta both will be nine by two. चलिए हमने अल्फा और बीटा इसका सेंटर तो निकाल लिया nine by two comma nine by two, लेकिन अब अपने को ये देखना है कि इसकी रेडियस क्या होगी। तो रेडियस निकालने के लिए हमें एक रेखा की इक्वेशन चाहिए होगी और उसके ऊपर परपेंडिकुलर डिस्टेंस अपन निकालेंगे तो अपने को रेडियस पता चलेगी। तो बच्चों रेखा की इक्वेशन आप इस वाले में बड़े आसानी से निकाल सकते हो इंटरसेप्ट फॉर्मेट से, x प्लस वाई बराबर सिक्स, ठीक है, और इस सेंटर से जब इसके ऊपर परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालेंगे nine by two plus nine by two, ठीक है, that is nine minus six divide by root two, so that will be equal to three by root two.
आगे अपने पास सारी चीजें, ये सारी चीजें अपन पुट करते हैं और देखते हैं कि हमें हमारे सर्कल की इक्वेशन क्या मिलती है। आइए इसके बारे में बात करते हैं, इसको मिटा देते हैं यहाँ से, ठीक है, क्योंकि अपने को सेंटर और रेडियस चाहिए, दोनों अपने को पता है उधर से। सो लिखते हैं यहाँ पर देखो x minus nine by two का whole square plus y minus nine by two का whole square, that will be equal to three का स्क्वायर नाइन बाई टू। कितना आ रहा है बच्चों, x square plus y square, nine into two, two से टू कट जाएगा, so minus nine x minus nine y. साथ में आएगा बच्चों eighty one plus eighty one by four, so that is eighty one by two minus nine by two, nine by two को इधर ले आए, इसको सॉल्व कर लीजिए, eighty one minus nine seventy two by two will be plus thirty six, so plus thirty six देख लीजिए कौन से ऑप्शन के अंदर है आपका, दोनों नेगेटिव और प्लस थर्टी सिक्स, और ऐसा ऑप्शन है बच्चों आपका दूसरा। इसमें माइनस थर्टी सिक्स दे रखा है तो ये गलत है, और एक्स और वाई दोनों के कोएफिशिएंट कैसे है बच्चों, नेगेटिव, इसलिए आपका सिर्फ और सिर्फ 24 के अंदर जो सही आंसर होगा वो होगा आपका सेकंड ऑप्शन। चलते हैं बच्चों आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की ओर। देखते हैं इस क्वेश्चन में करना है हमें क्या, आइए देखते हैं इसके अंदर। तो आपको बोला गया find the locus of the mid points of the system of parallel chord with slope 2। देखो ये जो है आपके पास में इसकी स्लोप दे रखी है m बराबर 2। Find the locus of the middle point of the system of parallel chord with slope 2। इसके मिड पॉइंट का लोकस आपको निकालना है h comma k of the circle, this has the equation. तो एक काम करते हैं बच्चों, इसका इक्वेशन लिखते हैं सर्कल के लिए, वही मिड पॉइंट आपको दिया गया है, so t equal to S one. काफी सारे क्वेश्चन हमने किए हैं इस पे। T equal to S one इस पे जब लगाएंगे तो आपको मिलेगा h x plus k y minus two time x plus h minus one into y plus k minus four बराबर एस वन। एस वन बच्चों पूरा कांस्टेंट होता है, ठीक है, उसकी अपने को जरूरत नहीं पड़ेगी इस क्वेश्चन के अंदर, तो उसको छोड़ देते हैं। चाहो तो आप लिख सकते हो, उसके बाद में भी आप देखोगे उसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं होगी। क्यों? क्योंकि अपने को इसकी स्लोप दे रखी है और स्लोप में सिर्फ एक्स और वाई के कोएफिशिएंट की जरूरत है। तो m बराबर कितना आएगा बच्चों यहाँ से, minus h minus two into x, अच्छा ये तो x का कोएफिशिएंट है, अभी लिख लेते हैं पहले h माइनस टू और y का कोएफिशिएंट है बच्चों k minus one into y. तो m बराबर कितना होता है, m to दे रखा है आपको, m का फॉर्मूला होता है माइनस x का coefficient h minus two divide by k minus one, multiply कर दीजिए, ऐड कर दीजिए, so x plus two y minus two minus two बराबर zero. So x minus plus two y minus four will be equal to zero. ऐसा कौन सा ऑप्शन है, x plus two y बराबर फोर, ऐसा है बच्चों आपका फर्स्ट ऑप्शन जो कि है आपका सही आंसर।
क्लियर है? चलिए आगे चल लेते हैं बच्चों और बात करते हैं। अच्छा, इसमें बहुत सारे बच्चों को ऐसे एक कंफ्यूजन सा रहता है कि इसकी स्लोप तो टू दी हुई है, तो बच्चों अपने को इस लाइन का वो इक्वेशन नहीं पूछा गया है, अपने को इसके मिड पॉइंट का लोकस पूछा गया है, और इसकी जो मिड पॉइंट जो होगा, ठीक है, आ, वो आ, जितनी भी ऐसी पैरेलल कॉर्ड्स बनेगी आपके सामने इस टाइप की, ठीक है, उसकी जो मिड पॉइंट है, ठीक है, उसका आपको इक्वेशन पूछा गया है, तो वो आपके पास में कहां से क्या होगा, ठीक है, तो वो इस पॉइंट से तो पास करेगा एच कॉमा के से तो, ठीक है, बट इसके परपेंडिकुलर होगी, पैरेलल कॉर्ड्स के परपेंडिकुलर होगी आपकी। क्लियर है? चलिए फिर आगे चल लेते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट, और अब बात करते हैं बच्चों हम हमारे इंटीजर टाइप क्वेश्चंस की ओर। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है। गिवन that this expression, देखिए आपको एक एक्सप्रेशन दिया गया है और आपको कहा गया है find the largest possible value of this expression. देखिए जब भी आपको कोई एक एक्सप्रेशन दिए करके किसी दूसरे की वैल्यू पूछी जाए, इसका मतलब ये हुआ कि जो एक्स वाई इसको सेटिस्फाई करेंगे वही एक्स वाई इसको सेटिस्फाई करेंगे, ठीक है, या ये कहें कि इसके किसी जो भी, इसका जो भी जनरल पॉइंट होगा, ठीक है ना, उसी जनरल पॉइंट के करस्पॉन्डिंग आपको इस एक्सप्रेशन की मैक्सिमम या मिनिमम जो भी क्वेश्चन में पूछी गई है वो वैल्यूज निकालनी है। तो एक काम करते हैं अपन इस सर्कल का पैरामेट्रिक पॉइंट देखते हैं क्या होगा। X minus seven का whole square plus y minus three का होल स्क्वायर, इसको इधर ले आए, so minus fourteen minus six will be equal to forty nine plus nine plus six, कितना आएगा चेक कर लेते हैं, forty nine plus nine plus six fifteen sixty four, so that is eight का स्क्वायर। तो इसका पैरामेट्रिक पॉइंट होगा बच्चों seven plus eight cos theta, seven plus h plus r cos theta and k है three plus r sine theta. R कितना है बच्चों, एट दे रखा है। तो ये जो पॉइंट है ये जब इसमें अपन पुट करेंगे तो इसकी आपको क्या करना है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू पूछ निकालनी है। तो देखिए कितना आ रहा है, E will be equal to seven into three twenty one plus eight into three cos theta plus four into three that is twelve plus four into eight sine theta. So twenty one plus twelve that will be equal to thirty three, eight common आ जाएगा बच्चों आपका, three cos theta plus four sine theta. इसका मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू क्या हो सकता है बच्चों, a sine theta plus b cos theta का, that is five, a square plus b square का root, so thirty three plus eight into five forty. तो आपके ये जो एक्सप्रेशन है इसका जो मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू आ सकता है बच्चों वो सेवेंटी थ्री आएगा, और सेवेंटी थ्री ही है बच्चों आपका सही आंसर। क्लियर? तो इसको आपको भरना है आपके जो इंटीजर टाइप क्वेश्चनों में आप जैसे टू डिजिट में आंसर भरते हैं सेवन थ्री के करस्पॉन्डिंग। क्लियर है सभी को? अच्छा, इसमें बहुत सारे बच्चे इस क्वेश्चन को जब आता है इस टाइप का क्वेश्चन, उसको सोचते हैं, सर्कल बना लेते हैं और देखते हैं कि हाँ जब यहाँ पॉइंट होगा तो मैक्सिमम होगा, यहाँ होगा तो मिनिमम होगा। ऐसा कुछ नहीं है बच्चों की यहाँ पर होगा तो मैक्सिमम होगा या मिनिमम। आपको हमेशा जनरलाइज करना है। कोई भी क्वेश्चन आए इस टाइप का, आपको पैरामेट्रिक पॉइंट लीजिए उस कर्व के ऊपर और फिर उसको दूसरे वाले में पुट कीजिए और फिर उसकी मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू निकालिए। जिस भी पॉइंट पर आएगा ना, इस पर आना होगा ना तो भी वो आ जाएगा, इसी तरीके से आ जाएगा। तो हमेशा अपना एक जनरलाइज मेथड यूज करें क्वेश्चनों को सॉल्व करने के लिए। चले आगे, चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। क्वेश्चन नंबर टू में देखो आपको क्या करना है। Sum of the all the radii of the circle touching the coordinate axis and the line. देखो बच्चों, एक लाइन दे रखी है आपको, ठीक है, और कोऑर्डिनेट एक्सिस को टच करने वाले सभी वर्तों की त्रिज्याओं का योग। अब देखो यहां पर बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, उनको लगता है कि एक यही ऐसा सर्कल होगा जो कोऑर्डिनेट एक्सिस और इन दोनों लाइन को टच करेगा। बच्चों इसके अलावा और भी होते हैं आपके पास में सर्कल्स, ठीक है ना। देखो एक सर्कल ऐसा होगा जो इधर टच करेगा, इधर टच करेगा, इधर टच करेगा, ऐसा होगा। बहुत सारे बच्चे ये दो बना लेते हैं, ठीक है ना, कि एक ये होगा और एक ये होगा। नहीं बच्चों, और भी होंगे। इसको आगे एक्सटेंड कीजिए, इसको आगे एक्सटेंड कीजिए, ऐसा भी एक वर्त होगा जो आपका इस तरीके से टच करेगा। फिर बच्चों को लगता है कि चलो आखिरकार हो गए सभी, लेकिन अभी भी कंप्लीट नहीं हुए हैं बच्चों। इधर भी एक सर्कल आएगा, इधर भी आएगा, इसको एक्सटेंड कीजिए, इधर से टच करते हुए आपको एक ऐसा सर्कल आएगा जो इस रेखा को भी टच करेगा, इसको भी करेगा, इसको भी टच करेगा। तो अब फिर दिमाग में क्वेश्चन आता है कि ऐसे कितने हो सकते हैं, क्या और भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है क्या कोई? तो इधर नहीं हो सकता क्योंकि एक्स एक्स को भी टच करना चाहिए, वाई एक्स को भी टच करना चाहिए, एक्सिस बोला गया मतलब दोनों एक्सिस को टच करना चाहिए एक साथ, ठीक है ना। तो ये जो चार सर्कल जो मैंने बताए हैं, ये चारों सर्कल्स जो है आपके क्या करेंगे, दोनों एक्सिस एक्सिस को भी टच करेंगे और इस लाइन को भी टच करेंगे। अब दिमाग में क्वेश्चन आता है कि इतना बड़ा क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। पहले इस सर्कल की रेडियस निकालनी पड़ेगी, इसकी, इसकी, तो बहुत ही बड़ा हो जाएगा। तो बच्चों ध्यान से देखो, ये जो चार सर्कल जब बनते हैं ना इस टाइप से, तो क्या होते हैं वो, ये जो आपके पास में इधर जो सर्कल बना है, कौन सा सर्कल, एक जो ट्राइंगल बना था, इस ट्राइंगल के चार सर्कल होते हैं, चार नहीं वैसे तो पांच होते हैं सर्कल एक ट्राइंगल में, ठीक है। लेकिन ये जो चार सर्कल होते हैं, ये तो होता है बच्चों इन सर्कल, और ये होते हैं बच्चों इसके एक्स सर्कल। और आप सबको पता होगा इनकी जो रेडियस होती है उनके फॉर्मूले, तो आपको इस क्वेश्चन में बस फॉर्मूला यूज करना है, डेल्टा अपॉन एस आर होता है, ठीक है, आर वन होता है बच्चों delta upon S minus A, R two होता है बच्चों delta upon S minus B, और आर थ्री होता है बच्चों delta upon S minus C.
ठीक है, ये फॉर्मूले आपको यूज करने हैं। इसमें डेल्टा होता है बच्चों आपके इसी ट्राइंगल का एरिया, क्योंकि ये जो रेखा है ये एक्स एक्सिस को जब कट करेगी तो वाई कोऑर्डिनेट जीरो होगा, वाई को जीरो करोगे तो फोर कॉमा जीरो, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स जीरो कॉमा थ्री और इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स जीरो कॉमा जीरो। ठीक है, तो इस ट्राइंगल का जो एरिया होगा डेल्टा वो कितना आएगा बच्चों, one by two into three into four, that is twelve by two six. और एस मतलब सेमी पेरीमीटर बच्चों, ये लेंथ चार है, ये तीन है, ये एंगल 90 डिग्री है तो ये पांच होगा, तो सेमी पेरीमीटर आएगा पांच प्लस चार प्लस तीन, बारह बटे दो, ये भी आएगा बच्चों छह। डेल्टा और एस आ गए तो देखो बहुत ही आसानी से निकाल सकते हो आप सभी। Delta upon S six by six one, six upon S minus A. अब एक इसको ले, किसी भी एक लाइन को एक, एक को ले लीजिए, तो six divide by six minus तीन को ले लिया मैंने, फिर बच्चों सिक्स अपॉन सिक्स माइनस चार को ले लिया, सिक्स अपॉन सिक्स माइनस पांच को ले लिया। देखो छह माइनस पांच कितना होगा एक, तो ये तो आ जाएगा छह, छह माइनस चार दो, ये आ जाएगा तीन, छह माइनस तीन दो, तो ये आ जाएगा तीन। ठीक है, सो ये तीन ये दो आएगा। सिक्स माइनस थ्री कितना होता है, सिक्स माइनस थ्री थ्री होता है, so three six by three will be two. सभी को जोड़ना है आपको, दो और एक तीन और तीन छह और छह बारह, तो ये हो गया बच्चों आपका आंसर। सो सही आंसर होगा बच्चों इस क्वेश्चन का ट्वेल्व। ये भी एक काफी शानदार सा क्वेश्चन था बच्चों आपका। आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर क्या करना है। Number of common tangent to the circle this and this, दो सर्कल के ऊपर आपको बच्चों कॉमन टेंजेंट्स कितनी होगी ये बतानी है। तो यहां पर है बच्चों आपका minus four comma minus one comma minus four, इसका सेंटर कितना होगा बच्चों minus one comma minus four C one, C two कितना होगा बच्चों, सी टू होगा बच्चों टू कॉमा दस पांच। रेडियस निकाल लीजिए बच्चों, आर वन कितनी है, आर वन है बच्चों एक प्लस सोलह प्लस तेईस का रूट चौबीस चालीस, चालीस two root ten. R two निकालिए बच्चों, are to आ रही है बच्चों आपके सामने चार प्लस पांच पच्चीस माइनस उन्नीस कितना है पच्चीस चार twenty nine minus nineteen root ten. बच्चों आर वन are to आ गया, सी वन सी टू दोनों सेंटर्स के बीच की दूरी दो प्लस एक तीन का स्क्वायर नौ, पांच प्लस चार नौ, नौ का स्क्वायर एटी वन, नब्बे नब्बे या नाइन सीधा भी कॉमन ले सकते हो, three one plus nine ten. तो देखो बच्चों सी वन सी टू बराबर है यहाँ पर किसके, R one plus R two के, और ऐसा जब होता है तो कितनी कॉमन टेंजेंट आती है बच्चों, C one C two R one R two के बराबर होता है तो एक्सटर्नली टच करते हैं। इस केस में एक कॉमन टेंजेंट ये, एक ये और एक ये, total number of common tangents बनती है बच्चों आपकी तीन। ठीक है, यही है आपका सही आंसर। चले आगे बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर।
क्या करना है आइए देखते हैं इस क्वेश्चन के अंदर। The chord of contact of the pair of tangents to this circle drawn from any point on the line this always pass through the point alpha comma beta. देखो इसके ऊपर एक कोई पॉइंट लेना है तो x को मैंने अल्फा मान लिया तो y आ जाएगा बच्चों four minus two x that is four minus two alpha. ठीक है, इस पॉइंट P से आपको एक सर्कल है जिसके ऊपर क्या करनी है बच्चों, कॉर्ड ऑफ कॉन्टेक्ट की इक्वेशन की बात करनी है, तो क्या होती है t बराबर जीरो लगा दीजिए इस सर्कल पे, एच एक्स, एच है बच्चों अल्फा एक्स प्लस, अच्छा इसको अल्फा मत लीजिए, अल्फा वन ले लीजिए क्योंकि अल्फा बीटा आपको क्वेश्चन में दिया गया है। So alpha one x plus k, k कितना है बच्चों four minus two alpha one into y बराबर one, x x one plus y y one बराबर वन। इसको एक काम करते हैं, अल्फा वन को अलग कर देते हैं, बाकी पार्ट को अलग। सो अल्फा वन का कोएफिशिएंट यहां पर तो है x, यहां पर है minus two y time alpha one plus यहां पर है बच्चों फोर वाई, इधर से आ जाएगा माइनस वन बराबर जीरो। तो ये क्या है बच्चों, देखो L one plus lambda time L two बराबर जीरो, और ये फैमिली ऑफ the line है और फैमिली ऑफ the line हमेशा एक फिक्स पॉइंट से पास करती है और वो फिक्स पॉइंट क्या होता है, इन दोनों लाइन का सॉल्यूशन। तो अल्फा कॉमा बीटा इन दोनों का सॉल्यूशन होगा, तो अल्फा माइनस टू बीटा बराबर जीरो और फोर बीटा बराबर वन। तो बीटा आ गया बच्चों आपके पास, ये वन बाई बीटा बराबर चार और वन बाई अल्फा बराबर कितना होगा, अल्फा बराबर टू बीटा है, सो वन बाई अल्फा बराबर वन अपॉन टू बीटा, ठीक है, और one upon two into one upon beta कितना है बच्चों चार, तो ये आ जाएगा दो। सो वन बाई बीटा फोर और वन बाई अल्फा टू, आपको निकालना है one by alpha square plus one by beta square, squaring and adding, so sixteen plus four बराबर ट्वेंटी, ठीक है, ट्वेंटी ही है बच्चों आपका इसका सही आंसर। क्लियर। चलिए इसी के साथ कर लेते हैं अपने इस पेपर के लास्ट क्वेश्चन के बारे में बात। और लास्ट क्वेश्चन देखिए कुछ उसी टाइप का है जैसा आपने इस पेपर की शुरुआत की थी। If the equation of a circle touching the y-axis at 0, 3, ये y-axis को 0, 3 पे टच कर रहा है, मतलब बच्चों ऐसा होगा। And making an intercept of 8 unit on positive x axis, देखिए इसमें ये भी पॉजिटिव दे दिया गया, मतलब इसमें एक ही सर्कल होगा। इंटरसेप्ट कहां कर रहा है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस पर 8 यूनिट का। यहां से इसके ऊपर वही परपेंडिकुलर ड्रॉ किया तो ये भी 4 होगा, ये भी 4 होगा बच्चों। लेकिन 4 डिस्टेंस कौन सी है बच्चों, यहां से लेकर के यहां तक की डिस्टेंस 4 है। ये डिस्टेंस बच्चों क्योंकि 0,3 पे टच कर रहा है तो ये 3 है, तो ये भी 3 होगी बच्चों, तो ये भी कितनी है 3।
ठीक है, इसको इससे ज्वाइन कर दें, इसको इससे ज्वाइन कर ले तो ये भी आर और ये भी आर, ठीक है, तो ये तीन और ये चार, तो यहां से आर निकाल सकते हैं बच्चों, आर स्क्वायर बराबर नौ प्लस सिक्सटीन, आर बराबर पांच। तो आर पांच होने का मतलब क्या हुआ बच्चों कि यहां से लेके यहां तक की दूरी पांच है, क्योंकि ये इसके बराबर है आर के। So that is five comma three, इसका जो सेंटर है बच्चों वो पांच कॉमा तीन और इसकी रेडियस पांच है। और आपको कहा गया कि ऐसा जो सर्कल है वो x square plus y square plus two g x plus two f y plus c बराबर जीरो है, ठीक है। तो इस सर्कल की इक्वेशन क्या होगी बच्चों, ट्वेंटी, अच्छा sorry, x square plus y square, पहले लिख लो बच्चों, कोई दिक्कत हो रही हो तो x माइनस फाइव का whole square plus y minus three का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर, आर कितना आया था पांच, सो that is पच्चीस। तो ये आएगा बच्चों x square plus y square minus ten x minus six y, पच्चीस कट जाएगा, नौ बचेगा, नाइन बराबर जीरो। कंपेयर करेंगे बच्चों, जी मिलेगा आपको माइनस फाइव, एफ मिलेगा आपको माइनस थ्री और सी मिलेगा बच्चों आपको नाइन, ठीक है ना बच्चों। यहाँ पर देखो एक कंफ्यूजन होता है बच्चों को बहुत सारा बड़ा कि जी तो यहाँ पर बच्चों पांच होगा ना, बच्चों जी पांच नहीं है, इसका सेंटर पांच है। जी का मतलब तो ये हुआ कि यहाँ पर x का कोएफिशिएंट माइनस दस, वहां पर टू जी, तो जी का मान तो कितना होगा माइनस पांच होगा बच्चों। माइनस पांच, माइनस तीन और नौ सबको ऐड करना है, तो नाइन माइनस एट आपका जो सही आंसर है वो आएगा बच्चों ओनली वन। तो इसमें आप भरिए अपनी आंसर की के अंदर जीरो वन, तो आपको इस क्वेश्चन में पूरे नंबर मिलेंगे। और अगर आप ये नहीं भरेंगे, इसके अलावा कुछ भी भरेंगे तो फिर क्या होगा वो आप सभी को पता है। इसी के साथ आपके इस पेपर का सॉल्यूशन हो जाता है बच्चों कंप्लीट, ठीक है। सो चलिए, okay, thank you very much.
नमस्कार जी CLC, मैं Om Prakash Sand, faculty of chemistry, team CLC Sikar. तो आज बच्चों आपने मोल कंसेप्ट और रेडॉक्स रिएक्शन का पेपर दिया होगा। I hope आपका पेपर अच्छा गया होगा, क्योंकि इस पूरे पेपर के अंदर एनसीईआरटी को कवर किया है और पूरे के पूरे कंसेप्ट को कवर किया गया है, ठीक है। तो आज अपन डिस्कस करेंगे Math-Chem 9 मोल कंसेप्ट और रेडॉक्स रिएक्शंस। तो देखते हैं अब क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हाउ मेनी ऑक्सीजन एटम, आपसे क्या पूछा है, ऑक्सीजन के एटम पूछे। How many oxygen atom in 88 gram of CO2, 88 gram CO2 के अंदर ऑक्सीजन के एटम कितने होंगे। तो सबसे पहले आप कैलकुलेट करोगे इसके अंदर मोल, यानी 88 ग्राम CO2 में मोल कितने होंगे। तो मोल इक्वल टू क्या होता है, mass upon molar mass. Mass कितना दे रखा है 88 और इसका मोलर मास कितना होगा 44। तो इसके अंदर कितने मोल आएंगे, 2 मोल आएंगे, ठीक है ना। अब आपको सिर्फ इसमें ऑक्सीजन के एटम्स पूछे हैं, तो number of oxygen atom in 88 gram CO2, तो number of oxygen atom इक्वल टू ऑक्सीजन के एटम कितने हैं इसके अंदर, CO2 में 2, मोल आपके पास कितने आ गए 2 इंटू एवोगाद्रो वैल्यू, जिसको अपन को रिप्रेजेंट करना है 6.023 इंटू टेन की पावर 23। जब इसको आप सोल्व करोगे तो इसकी वैल्यू अप्रोक्सीमेटली आएगी 24 इंटू टेन की पावर 23। तो नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम कितने आएंगे 24 इंटू टेन की पावर 23, यानी कि first option is correct. Next question, हाँ तो question number second, MnO4 minus is good oxidizing agent, यानी परमैंगनेट आयन क्या गुड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है, कोई भी कंपाउंड में सेंट्रल एटम अपनी अगर हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट होता है उसको बोलते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, या दूसरे किसी कंपाउंड को ऑक्सीडाइज करे और खुद क्या हो रेड्यूस हो, वो क्या होता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो डिफरेंट मीडियम में ये बिहेव करता है। यहाँ पे ये कौन सा मीडियम होगा, एसिडिक मीडियम। यहाँ पे सबसे पहले MnO4 minus का आपको ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है, तो सबको ऑक्सीडेशन नंबर निकालना आता, आता होगा। मैंगनीज का जो ऑक्सीडेशन नंबर है वो क्या होगा, प्लस सेवन होगा। तो सब में मैंगनीज का ऑक्सीडेशन नंबर क्या होगा, प्लस सेवन होगा। प्लस सेवन से देखो किस किस के अंदर जा रहा है, एम एन प्लस टू में जा रहा है, यहाँ पे मैंगनीज का क्या होगा प्लस का सिक्स, यहाँ पे क्या होगा प्लस का फोर, और यहाँ पे क्या होगा प्लस का थ्री। तो पहले वाले में नंबर ऑफ ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे, five. Change in oxidation number कितना है, फाइव है। सेकंड वाले में प्लस सेवन से किस में जा रहे हो आप, प्लस सिक्स के अंदर, तो चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो गया, वन। थर्ड में प्लस सेवन से किस में जा रहे हो, प्लस फोर के अंदर, तो चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो गया, थ्री। और लास्ट वाले में प्लस सेवन से आप जा रहे हो प्लस थ्री के अंदर, तो चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो गया, फोर। तो ऑक्सीडेशन नंबर में जो चेंज है वो आपको रेस्पेक्टिवली देखना है। तो फर्स्ट में कितना हो गया, फाइव वन थ्री फोर, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, third option is correct. Next question, next question में आपसे क्या पूछा है, ये काफी बेसिक फंडामेंटल क्वेश्चंस है। Which of the following has maximum mass, ये आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, इसमें आपको मैक्सिमम मास कैलकुलेट करना है। तो इस इनके जो आप ऑप्शन देखोगे उसमें मैं हर एक चीज इंक्लूड की है। और तो सबसे पहले 0.1 ग्राम एटम ऑफ कार्बन हो रहा है, यानी कि कार्बन के आपको कितने मोल दे रखे हैं, 0.1 मोल दे रखा है कार्बन का। और ग्राम एटम एज ए मोल की तरह आप ट्रीट करोगे, और कार्बन का एटॉमिक मास कितना होता है, 12 है। तो इसको आप मल्टीप्लाई करोगे 0.1 से तो कितना आएगा, 1.2 ग्राम आ जाएगा। तो फर्स्ट में कितना आएगा, 1.2 ग्राम। सेकंड है 0.1 मोल ऑफ अमोनिया, यानी अमोनिया के कितने 0.1 मोल है, तो 0.1 को आप मल्टीप्लाई करोगे इसके मोलर मास से, जो कितना होता है 17, तो ये कितना आएगा 1.7 ग्राम आएगा। तो अमोनिया का मास कितना होगा 1.7 ग्राम। थर्ड ऑप्शन है 6.02 इंटू टेन की पावर 23 मॉलिक्यूल्स ऑफ हाइड्रोजन, यहाँ पे आपको H2 लेना है, ठीक है ना। तो इसके आप मोल निकालोगे तो इसका मोल कितना आएगा आपके पास 6.02 इंटू टेन की पावर 22 अपॉन 6.02 इंटू टेन की पावर 20, थ्री, तो मोल कितना आएगा, वन अपॉइंट टेन मोल आएगा। किसका, हाइड्रोजन का। मास निकालना है तो इसके मोलर मास से मल्टीप्लाई करो तो इसका मास कितना हो जाएगा, one upon ten into two, तो ये कितना आएगा, जीरो पॉइंट टू ग्राम। थर्ड है one one two zero CC of CO two at STP. STP पर CO2 का आपको वॉल्यूम दे रखा है, तो यहाँ पे आप मोल कैलकुलेट करोगे तो मोल कितना आएगा, one one two zero upon two two four double zero, ठीक है। तो ये कितना आएगा आपके पास, वन अपॉइंट ट्वेंटी मोल आ जाएगा। और इसका मास आपको कैलकुलेट करना है CO2 का, तो one upon twenty into forty four, तो ये आपके पास आएगा टू पॉइंट टू ग्राम, ठीक है ना। तो फर्स्ट ऑप्शन में आ रहा है वन पॉइंट टू, सेकंड में वन पॉइंट सेवन, थर्ड में जीरो पॉइंट टू और फोर्थ में आ रहा है टू पॉइंट टू ग्राम। तो सबसे ज्यादा मास आपसे पूछा किसके अंदर होगा, तो आप कहोगे फोर्थ ऑप्शन में होगा। Fourth option is correct. Next question, next question है स्टोइकियोमेट्री ऑफ रिएक्शन से। तो सबसे पहले स्टोइकियोमेट्री ऑफ रिएक्शंस के आपको क्वेश्चंस करने हैं, तो आपको पहले रिएक्शन को बैलेंस करना है, या तो ऑलरेडी रिएक्शन बैलेंस दी जाएगी आपको, या आपको बैलेंस करनी करनी है। तो क्वेश्चन क्या है, point zero one mole of iodoform react with silver to produce a gas whose volume of NTP is, यानी कि आयोडोफॉर्म के कितने मोल दे रखे हैं, पॉइंट जीरो वन आयोडोफॉर्म के मोल दे रखे हैं, जो एजी के साथ क्रिया करके गैस उत्पन्न करता है, जिसका एनटीपी पर आपको आयतन निकालना है। और वो गैस क्या है, ये गैस है आपको एसिटिलीन गैस दे रखी है ना, इसका आपको वॉल्यूम कैलकुलेट करना है एनटीपी पे। इसके मोल आपको दे रखे हैं, तो आप बोल सकते हो कि टू मोल किसके, आयोडोफॉर्म के सिक्स मोल एजी के साथ रिएक्शन करके एसिटिलीन का आपके पास एक मोल बनेगा, ठीक है। तो टू मोल से इसका कितना मोल बन रहा है, वन मोल रहा है, according to stoichiometry reaction balance है। वन मोल से कितना बनेगा, वन बाई टू, और आपके पास गिवन मोल कितने, पॉइंट जीरो वन मोल, और पॉइंट जीरो वन मोल से कितना बनेगा, one by two into point zero one mole. ये आपके पास इस एसिटिलीन के मोल आ गए होंगे, ठीक है ना। तो mole of C two H two equal to point zero one by two, अपन इसका आपको वॉल्यूम कैलकुलेट करना है, तो volume at S T P equal to क्या आ जाएगा, पॉइंट जीरो वन बाई टू। आपको क्या लेना है, एम एल के अंदर लेना, तो two two four double zero, two two four double zero, point हटाओगे तो नीचे कितना आएगा, हंड्रेड, हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल आउट, तो ये आपके पास कितना आएगा, वन वन टू एम एल आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, second option is correct. Next question, question number five क्या है, According to following reaction is not correct according to law of conservation of mass. तो law of conservation of mass के अकॉर्डिंग नहीं है, ये आपसे पूछा। Law of conservation of mass क्या है? जितना मास रिएक्टेंट का होगा उतना ही मास प्रोडक्ट का होगा। वो तभी होगा जब आपकी रिएक्शन बैलेंस होगी, नहीं तो बराबर नहीं होगा। तो आपको ये चेक करना है कौन सी रिएक्शन बैलेंस नहीं है। तो पहले वाला रिएक्शन देखो two M G plus O two, यानी ये ऑलरेडी क्या है, बैलेंस है। सेकंड है सी एच फोर, यानी कि मैथेन का कंबसन किया है, तो यहाँ पे टू एच टू आना चाहिए, लेकिन इसके अंदर नहीं है। It mean second जो रिएक्शन है उसके अंदर law of conservation of mass follow नहीं हो रहा है। बाकी सब रिएक्शन के अंदर आप चेक कर सकते हो बैलेंस हो रहा है। <clears throat> Next question, question number six देखो आप। If 500 ml of a 5 m solution is diluted to 1500 ml, यानी कि डाइल्यूट किया है सॉल्यूशन को, तो आपको फाइनल जो सॉल्यूशन है उसकी मोलरिटी कितनी प्राप्त होगी और ठीक है, ये कोई सॉल्यूशन है जिसकी मोलरिटी आपको कितनी देर की है, 5 एम दे रखी है और इसका वॉल्यूम कितना दे रखा है, 500 ml दे रखा है। इसको डाइल्यूट किया और डाइल्यूट करने का मतलब इसके अंदर वाटर को मिक्स किया है। मिक्स करने के बाद में जो सॉल्यूशन आपको ऑब्टेन होगा उसका वॉल्यूम आपको कितना दे रखा है, 1500 ml, और इसकी आपको मोलरिटी पूछी है। तो सिंपल सी बात है, बिफोर डाइल्यूशन और after dilution number of moles क्या होंगे, बराबर होंगे। तो मैं लिख सकता हूं M one V one equal to M two V two. तो एम टू बराबर क्या हो जाएगा, M one V one, M one कितना five into five hundred upon V two कितना है वन फाइव डबल जीरो। तो ये इसमें कितनी बार जाएगा, थ्री टाइम जाएगा, तो फाइव अपॉन थ्री कितना आ जाएगा, वन पॉइंट सिक्स के अराउंड आ जाएगा, ठीक है ना। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है, सेकेंड ऑप्शन है। और इसके अंदर जो फाइनल सॉल्यूशन की मोलरिटी है वो कितनी आ रही है, वन पॉइंट सिक्स सिक्स आ रही है, ठीक है। Next question, next question again again क्या है, स्टोइकियोमेट्री ऑफ रिएक्शन से हो रहा है। क्या है, iron can be obtain, iron can be obtain by reduction of iron oxide with CO according to the reaction हो रहा है, यानी कि आयरन ऑक्साइड का सीओ जो रिड्यूसिंग एजेंट है उससे रिडक्शन किया गया है, तो उससे आपको आयरन मिल रहा है। और तो how many kilogram of Fe3O4 should be heated with CO2 get 3 gram of iron, यानी 3 ग्राम आयरन आपको ऑब्टेन हो रहा है, तो कितने ग्राम फेरिक हाइड्रोक्साइड की रिक्वायरमेंट होगी। और तो देखो रिएक्शन ऑलरेडी बैलेंस है, ये आपको सबसे पहले चेक करना है, ठीक है। यहाँ आयरन के कितने मोल दे रखे हैं, 3 मोल दे रखे हैं, और यहाँ पे कितना मोल, एक मोल आयरन ऑक्साइड का आप रिडक्शन करोगे तो 3 मोल ऑफ आयरन आपको ऑब्टेन होंगे। तो 1 मोल से कितना होगा, 3 मोल Fe ऑब्टेन हो रहा है 1 मोल Fe3O4 से, तो 1 मोल से कितना होगा, वन मोल से ऑब्टेन होगा one upon three mole of F E three O four. और गिवन मोल कितने आयरन की, आयरन के आपके तीन किलोग्राम दे रखा है, तो इसको आप सबसे पहले मोल में कन्वर्ट करें और तो इसके मोल कितने आ जाएंगे आपको, किलोग्राम को किलोग्राम में रहने दे, थ्री किलोग्राम अपॉन आयरन का मोलर मास कितना होता है फिफ्टी सिक्स, तो three upon fifty six mole of F E obtain by one by three into three upon fifty six mole of F E three O four. इसको एक बार किलोग्राम में रहने दें आप पूरा, क्योंकि लास्ट में आपको किलोग्राम में ही कैलकुलेट करना है। तो आपको इसका मास कैलकुलेट करना है, तो इसका मोलर मास होता है F E O three O four का two thirty two gram पर मोल, ठीक है। तो इसका मास कितना आ जाएगा आपके पास, थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो गया, it means one upon fifty six, तो one upon fifty six into two three two gram पर मोल जो भी आएगा, तो इसकी कैलकुलेशन करोगे तो ये ऑलमोस्ट क्या आ जाएगा, फोर टाइम्स जाएगा, तो फोर पॉइंट वन फोर किलोग्राम आपके पास उसका क्या आ जाएगा, मास आ जाएगा, यानी कि second option is correct. Next question है क्वेश्चन नंबर एट, एक सॉल्यूशन है जिसके अंदर सोल्यूट का कितना ग्राम दे रखा है, सोल्यूट एक्स का फाइव ग्राम दे रखा है, जिसको डिजोल्व कर रखा है फोर्टी फाइव ग्राम सोल्यूट वाई के अंदर। तो आपको मास परसेंटेज कैलकुलेट करना है। तो मास परसेंटेज क्या होता है, mass of solute upon mass of solution. तो mass percentage W by W equal to mass of solute कितना दे रखा है फाइव ग्राम, और मास ऑफ सॉल्यूशन कितना फाइव अपॉन फोर्टी फाइव कितना हो गया फिफ्टी, नीचे फिफ्टी इंटू हंड्रेड, तो ये कितने टाइम जाएगा टू टाइम्स, यानी कितना परसेंट आया टेन परसेंट आ जाएगा आपके पास मास परसेंटेज, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, first option is correct. Next question, which of the following arrangement represent increasing oxidation number of the central atom. Central atom का इंक्रीजिंग ऑक्सीडेशन नंबर क्या है ये आपको कैलकुलेट करना। तो पहला ऑप्शन चेक करते हैं, मैंगनीज का कितना है, मैंगनीज का प्लस सेवन है, यहाँ पे क्रोमियम का क्या होगा प्लस सिक्स होगा, यहाँ पे क्या होगा प्लस का फाइव होगा, और यहाँ पे क्या होगा प्लस का थ्री होगा, ठीक है ना। तो ऑक्सीडेशन नंबर का ये क्या है इंक्रीजिंग ऑर्डर, तो plus seven plus six plus five और प्लस थ्री, यानी कि first option is correct. Next question, next question में क्या है, what is the mass of one molecule of C H four, यानी कि सी एच फोर की वन मॉलिक्यूल का मास आपको कैलकुलेट करना है। तो देखो वन सी एच फोर का जो मॉलिक्यूल है उसका आपको मास कैलकुलेट करना है, और we know that हम जानते हैं कि वन मोल CH4 molecules का जो मास है वो किसके बराबर होगा, इसके मोलर मास। और इसका मोलर मास क्या होता है, 16 ग्राम पर मोल। और 1 मोल को मैं क्या लिखूंगा, NaCH4 molecules, यानी कि NaCH4 molecules का मास है वो कितना है, 16 ग्राम है। और तो मुझे एक मॉलिक्यूल्स, एक अणु का मास मुझे पूछा है, तो 1 CH4 molecules का जो मास है वो कितना होगा, Na का इतना है तो एक का कितना होता है, 16 अपॉन Na की वैल्यू क्या होती है, 6 इंटू टेन की पावर 23, तो ये तो आ जाएगा 10 की पावर माइनस का 23, और 16 में 6 का कितना जाएगा, 2.66 टाइम, तो 2.66 इंटू टेन की पावर माइनस का 23 ग्राम आ जाएगा CH4 के एक अणु का मास। तो third option is correct. Next question, next question है which of the following example of disproportionation reaction, यानी, यानी कि विषमानुपातीकरण अभिक्रिया का उदाहरण। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है विषमानुपातीकरण अभिक्रिया। ऐसी रिएक्शंस जिसके अंदर एक ही एलिमेंट का ऑक्सीडेशन होता है, उसी एलिमेंट का रिडक्शन होता है, ऐसी रिएक्शंस को आप क्या बोलोगे, डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन। तो यहाँ पे Cl2 है, तो Cl2 का ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, यहाँ पे 0 है, और यहाँ पे क्लोरीन का ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, प्लस फाइव, और यहाँ पे क्लोरीन का है माइनस वन। तो यहाँ 0 से प्लस फाइव में क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, और 0 से माइनस वन में क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। तो एक रिएक्शन है जिसके अंदर क्लोरीन का ही ऑक्सीडेशन हो रहा है, उसी का क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। तो ऐसी रिएक्शंस को आप क्या कहोगे, डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शंस। तो first option is correct. Next question, next question number 12 number, what is the mass percentage of oxygen in ethanol. Ethanol के अंदर ऑक्सीजन का मास परसेंटेज निकालना है, तो एथेनॉल का formula C H three C H two O H, इसका मोलर मास कितना होता है 46, और इसमें ऑक्सीजन कितना है 16, तो percentage of oxygen equal to कितना हो जाएगा 16 अपॉन 46 इंटू 100, तो ये अप्रोक्सीमेटली कितना आएगा 34.73%। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, fourth option is correct. Next question, question number 13 क्या है, the amount of oxygen in 3.6 mole of water. 3.6 mole of water के अंदर आपको ऑक्सीजन की अमाउंट पूछी है और ठीक है ना। तो देखो 3.6 मोल वाटर की अगर मैं बात करूं तो इसका मास कितना होगा ये आपको कैलकुलेट करना। तो इसका मास कितना होगा, वाटर का mass of H two equal to कितना होगा 3.6 इंटू एटीन, ये इसका क्या आ जाएगा, मास आ जाएगा किसमें, ग्राम में हो रहा है, ठीक है ना। और H2 में कितना होता है, 16 ग्राम ऑक्सीजन होती है और 2 ग्राम क्या होता है, H2 होता है। तो 18 ग्राम H2 की अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर जो ऑक्सीजन का मास है वो कितना होता है, 16 ग्राम होता है। और 1 ग्राम की अगर मैं बात करूं, 1 ग्राम H2 में जो ऑक्सीजन का मास है वो कितना होगा, 16 अपॉन 18 ग्राम। और इतने में कितना होगा और तो 3.6 इंटू 18 ग्राम ऑफ H2 के अंदर अगर मैं ऑक्सीजन एटम की बात करूं तो ये कितना होगा, 16 अपॉन 18 इंटू 3.6 इंटू 18। 18 से 18 देखो कैंसिल आउट हो गया। कैलकुलेशन लास्ट में करें आप, स्टार्टिंग में नहीं करें। और, और इसको 3 टाइम्स आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये 57.6 ग्राम के अराउंड आ जाएगा। It mean second option is correct. Next question, question number 14 देखिएगा आप। During nitrogen estimation present in organic compound by Kjeldahl method. तो देखो नाइट्रोजन की दो मेथड्स हैं, एक तो जेल्डोल मेथड है, एक ड्यूमा मेथड है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहां से नाइट्रोजन का एस्टिमेशन किया जाता है, ठीक है। इससे अमोनिया इवोल्व होगी from 0.5 gram of compound, ठीक है। Neutralise by 10 M L of 1 M H two S O four percentage of nitrogen. Nitrogen का परसेंटेज निकालना है तो ड्यूमा मेथड से नाइट्रोजन का जो परसेंटेज है उसका फॉर्मूला क्या है, 1.4 into N into V M L upon mass of organic compound, ठीक है। ये इसका फॉर्मूला है। तो 1.4 इंटू इसकी नॉर्मेलिटी कितनी होगी, मोलरिटी कितनी दे रखी है, 1 M H two S O four की नॉर्मेलिटी कितनी होगी 2, और वॉल्यूम कितना दे रखा है 10, तो 2 इंटू टेन अपॉन कितना आएगा 0.5, पॉइंट से पॉइंट क्या हो गया कैंसिल आउट, 5 का 10 में 2 टाइम्स जाएगा तो ये हो गया 56%। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, second option is correct. Next question, question है 15, 12.5 gram of commercial sodium bicarbonate on heating give 3 gram of CO2. What is the percentage purity of this sample? यानी सैंपल की परसेंटेज प्योरिटी क्या होगी? ये सैंपल का मास है 12.5 ग्राम, इसमें इंप्योरिटीज भी है और सोडियम बाइकार्बोनेट भी है। तो इसको आप डिकम्पोज करो, सोडियम बाइकार्बोनेट NaHCO3, इसको डिकम्पोज करोगे तो क्या बनेगा Na2CO3 plus CO2 plus H2। ये रिएक्शंस तो आपने पी ब्लॉक में पढ़ी होगी और तो इसको बैलेंस कर लो। यहाँ पे आप टू टाइम मल्टी, दो सोडियम होगी, दो कार्बन होगी, दो हाइड्रोजन होगी, ऑक्सीजन कितने थ्री टू जा सिक्स, थ्री और थ्री कितने होंगे सिक्स होंगे, बिल्कुल सही है। अब आपको इसका मास, ये सैंपल का मास, आपको सैंपल का मास कितना दे रखा है 12.5 ग्राम दे रखा है।
तो प्योर सोडियम बाइकार्बोनेट का मास आप कैलकुलेट कर लो, तो इसका मास दे रखा आपको थ्री ग्राम, तो इसके मोल कितने होंगे, थ्री अपॉन फोर्टी फोर। इसका एक मोल का फॉर्मेशन तब होगा जब इसके दो मोल सोडियम बाइकार्बोनेट को डिकम्पोज करोगे। तो इसके मोल आप कैलकुलेट कर लो, तो इसके मोल आपके पास कितने आएंगे, two into three upon forty four, तो ये कितना आएगा आपके पास, सिक्स अपॉन फोर्टी फोर आ जाएगा। अब इसका मास आपको कैलकुलेट करना है और तो सिक्स अपॉन फोर्टी फोर और इसका मोलर मास कितना हो जाएगा, इसका कितना हो जाएगा सिक्सटी और ट्वेंटी फोर, यानी कि ये हो जाएगा एट्टी फोर। ये इसका आपके पास क्या आ जाएगा, मास आ जाएगा। ठीक है, ये आपके पास सोडियम बाइकार्बोनेट का क्या आ जाएगा, मास आ जाएगा। आपको परसेंटेज प्योरिटी निकालनी है तो ये आप वैल्यू ऊपर पुट करें तो six into eighty four upon नीचे कितना आएगा forty four upon twelve point five. तो जब इसको सोल्व करोगे तो इसकी वैल्यू आएगी ninety one point ninety one point six three percent. तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, फर्स्ट ऑप्शन is correct. हाँ, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है, a mixture of gases contain H two और O two. एक गैसेस मिक्सचर है जिसके अंदर H2 और O2 gas है और इनके मास का रेशियो दे रखा है। W बाई W का मतलब इनके मास का रेशियो दे रखा है। H2 का कितना वन ग्राम है और इसका कितना है फोर ग्राम है। तो आपको मोल का रेशियो आपको इसके अंदर पूछा है, तो इसका मोल निकालो। ये तो आपको क्या दे रखा है, इसका मास दे रखा है और इसका मोल कितना होगा, तो मोलर मास से डिवाइड करते हो तो वन बाई ट्वेल्व है और ये हो जाएगा फोर अपॉन थर्टी टू, ये कितना आएगा वन अपॉन एट आ जाएगा। तो एट से आप मल्टीप्लाई कर दो तो one by two into eight ratio one by eight into eight, तो ये तो कितना आ जाएगा वन आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा फोर, तो फोर रेशियो वन आ जाएगा। यानी कौन सा ऑप्शन सही है, third option is correct. Next question number seventeen, the pair of the oxidising agent. Oxidising agent का पेयर कौन सा है ये आपको चेक करना। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है, ऐसे कंपाउंड जिसमें सेंट्रल एटम अपनी हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट होता है। तो यहां देखो H two S है सल्फर, ये माइनस टू है, ये प्लस फाइव है, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है क्योंकि नाइट्रोजन अपनी हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में, लेकिन H टू एस में सल्फर अपनी हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में नहीं है, तो पहला ऑप्शन गलत हो गया। सेकंड FeCl3 और KMnO4, यहाँ KMnO4 है वो अपनी हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में और आयरन Fe plus three ये भी अपनी हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में है, तो सेकंड ऑप्शन is correct. दोनों अपनी हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में है, इसलिए किसी दूसरे कंपाउंड को ऑक्सीडाइज करेंगे और खुद क्या होंगे, रेड्यूस होंगे, तो second option is correct. Next question, ये रिएक्शन को बैलेंस का क्वेश्चन है, ये रिएक्शन आपको दे रही कि इसको आपको बैलेंस करना है, ठीक है। तो आप सबसे पहले इसके अंदर लिखें oxidation half reaction. Oxidation reaction क्या है, जिंक किसमें जा रहा है, जेड एन प्लस टू में, तो जिंक जा रहा है जेड एन प्लस टू के अंदर, दो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, रिलीज करेगा। और तो सबसे पहले आपने लिख लिया ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन। सेकंड है रिडक्शन हाफ रिएक्शन। तो रिडक्शन हाफ रिएक्शन में नाइट्रेट जो आयन है जो प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट में है वो किसके अंदर जाएगा, एन एच फोर प्लस। यहाँ पे नाइट्रोजन की क्या है, माइनस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन गेन करेगा ये, एट इलेक्ट्रॉन गेन करेगा। ये इक्वेशन फर्स्ट होगी, ये इक्वेशन सेकंड होगी। तो फर्स्ट को आप इलेक्ट्रॉन को कैंसिल आउट करना है तो फर्स्ट को फोर से मल्टीप्लाई करो और सेकंड को वन से करो। तो फर्स्ट को फोर से कर दिया तो फोर फोर और ये एट, तो एट से एट इलेक्ट्रॉन कैंसिल आउट हो जाएंगे। जब इनको आप ऐड करोगे तो मेन रिएक्शन क्या हो जाएगी, four Z N plus nitrate ion N O three minus one से इधर क्या होगा, four Z N plus two plus N H four plus one. तो नाइट्रोजन और जिंक क्या होगी, बैलेंस होगी। अब आपको ऑक्सीजन को बैलेंस करना है तो इधर ऑक्सीजन के थ्री एटम है, तो इधर भी आप क्या कर दो, ऑक्सीजन के थ्री एच टू मॉलिक्यूल्स को क्या कर दो, ऐड कर दो। अब हाइड्रोजन को बैलेंस करना है तो हाइड्रोजन कितने होंगे, फोर और सिक्स कितने होंगे, टेन, और इधर कितने हैं, इधर कुछ भी नहीं है, तो यहाँ पे आप टेन एच प्लस एन को ऐड कर दो। अब देखो रिएक्शन बैलेंस हो चुकी है एसिडिक मीडियम, तो ए की वैल्यू तो कितनी है फोर, तो ए इक्वल टू हो गया फोर, बी इक्वल टू कितना हो गया वन, सी इक्वल टू कितना हो गया टेन। तो four one ten, four one ten कौन से ऑप्शन में आ रहा है, थर्ड ऑप्शन में आ रहा है, बाकी को चेक करने की जरूरत है नहीं है। Next question, question number nineteen, one mole of Fe C two O four is oxidized by X mole of dichromate ion in the acidic medium. और एसिडिक मीडियम में इसका एन फैक्टर कितना होता है, सिक्स होता है, क्योंकि ये जो C R two O seven minus two है वो किस में जाएगा, टू सी आर प्लस थ्री के अंदर। तो नंबर ऑफ ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे पर एक मॉलिक्यूल के लिए कितने हो जाएंगे, सिक्स हो जाएंगे। और इसका एक मोल दे रखा है, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो ये क्या करेगा, C R two O seven minus two oxidising agent है जो ferrous oxalate F E C two O four को, ये तो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, टू क्रोमियम प्लस थ्री में, और ये एफ ई को तो किस में कन्वर्ट होगा, एफ ई प्लस थ्री में कन्वर्ट कर देगा, और यहाँ पे जो कार्बन है इसको किस में कन्वर्ट कर देगा, सी ओ टू के अंदर। यहाँ पे कार्बन का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फोर, तो यहाँ से इसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना आएगा वन, और यहाँ से इसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना आएगा टू आएगा। और क्योंकि यहाँ पे प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट से किस में जा रहा है, प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में जा रहा है, तो एक कार्बन के लिए एक इलेक्ट्रॉन का चेंज, लेकिन सी टू ओ फोर पर मॉलिक्यूल इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर आपको देखने हैं, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा टोटल वन प्लस टू कितना हो जाएगा थ्री। तो दोनों के ग्राम इक्विवेलेंट आप बराबर कर दो, तो इधर C R two O seven का आपको एक्स मोल दे रखा है और इसका एन फैक्टर कितना है? सिक्स। तो gram equivalent of C R two O seven equal to gram equivalent of ferrous oxalate. तो वन इंटू कितना आएगा? वन इंटू थ्री, तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया? थ्री अपॉन सिक्स, यानी कि कितना आ गया? पॉइंट फाइव आ गया। और तो कौन सा ऑप्शन सी होगा? Third option is correct. हाँ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या है? Point one mole of this compound is, पहला ऑप्शन है neutralise by zero point one mole of NaOH। देखो इसमें एक रिप्लेसेबल हाइड्रोजन है तो इसका एन फैक्टर कितना लोगे आप? वन लोगे। और तो इसके ग्राम इक्विवेलेंट है वो कितने आ जाएंगे? इसके ग्राम इक्विवेलेंट आपके पास आ जाएंगे पॉइंट वन इंटू वन, कितना आ गया? पॉइंट वन। अब NaOH के ग्राम इक्विवेलेंट देखो, अगर इसको न्यूट्रलाइज करना है तो इस बेस के भी ग्राम इक्विवेलेंट कितने होने चाहिए? उतने होने चाहिए। कितने? पॉइंट वन। तो इसका मोल पॉइंट वन दे रखा है और इसका एन फैक्टर भी वन, तो इसका ग्राम इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा आपके पास? इसका ग्राम इक्विवेलेंट भी कितना आ जाएगा? वन आ जाएगा। सेकंड है neutralise by point zero five mole of calcium hydroxide, तो इसके ग्राम इक्विवेलेंट निकाल लो आप, तो gram equivalent is equal to point zero five into इसका एन फैक्टर कितना हो गया? टू, क्योंकि रिप्लेसेबल हाइड्रोक्साइड आयन कितने हैं? टू है, तो ये कितना आएगा? पॉइंट वन आएगा। और तो सेकंड भी क्या है? फर्स्ट भी सही है, सेकंड भी सही है। Third oxidise by point zero four mole of KMnO4 in acidic medium, और KMnO4 का एसिडिक मीडियम में एन फैक्टर कितना होता है? फाइव होता है। तो इसके ग्राम इक्विवेलेंट निकालो, तो ग्राम इक्विवेलेंट इक्वल टू कितना आ जाएगा आपके पास? Gram equivalent of KMnO4 in acidic medium equal to, आपके पास मोल आगे पॉइंट जीरो फोर और इसका एन फैक्टर एसिडिक मीडियम में कितना होता है? फाइव, तो ये कितना आएगा? जीरो पॉइंट टू आएगा। अब इसका ये क्या हो जाएगा? ऑक्सीडाइज होगा, तो किस में जाएगा? ये जो सी टू ओ फोर है ना, बाकी तो अपनी हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में, ये किस में जाएगा? सी ओ टू के अंदर जाएगा। जो किसी के अभी क्वेश्चन देखा था अपने, ये कार्बन प्लस फोर है, यहाँ पे कार्बन प्लस थ्री, तो इसका एन फैक्टर कितना हो जाएगा? टू हो जाएगा। और ठीक है ना, ऑक्सीडाइज के केस में एन फैक्टर चेंज हो जाता है। तो इसके ग्राम इक्विवेलेंट कितने होंगे? तो इसके ग्राम इक्विवेलेंट आप चेक करो तो इसके मोल कितने होंगे आपके पास? पॉइंट वन इंटू इसका एन फैक्टर टू, तो ये कितना आएगा? पॉइंट टू आ जाएगा, तो पॉइंट टू पॉइंट टू हो जाएगा। It means तीनों ऑप्शन क्या है इसके अंदर सही है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? करेक्ट ऑप्शन फोर्थ, ए बी और सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 21, which of the following is not a redox reaction. Redox reaction क्या होता है? जिसमें ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों होते हैं, ऐसी रिएक्शंस को आप क्या कहोगे? Redox reaction. तो यहाँ पे देखो कैल्शियम प्लस टू में है, कार्बन प्लस फोर में है, ऑक्सीजन माइनस टू में, यहाँ भी कैल्शियम प्लस टू में है, ऑक्सीजन माइनस टू में, कार्बन प्लस फोर में हो रहा है। तो देखो इसमें ना तो ऑक्सीडेशन हो रहा है ना ही रिडक्शन हो रहा है, तो पहली रिएक्शन है वो ही रेडॉक्स रिएक्शन नहीं है। बाकी सब में क्या हो रहा है? ऑक्सीडेशन और रिडक्शन हो रहा है।
यहां देखो ऑक्सीजन जीरो है, यहाँ पे ऑक्सीजन क्या है, माइनस टू है, तो ये क्या हो गया, रिडक्शन हो गया। यहाँ पे हाइड्रोजन क्या है, जीरो है, यहाँ पे हाइड्रोजन प्लस वन है, तो ये हो गया ऑक्सीडेशन। सेकंड रिएक्शन है। थर्ड रिएक्शन सोडियम यहाँ पे जीरो है, सोडियम यहाँ पे क्या होगा, प्लस वन, तो क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया। और यहाँ पे हाइड्रोजन क्या है, प्लस वन है, यहाँ पे हो गया जीरो, तो यहाँ पे क्या हो गया, रिडक्शन हो गया। M N C L three में मैंगनीज प्लस थ्री है, यहाँ पे मैंगनीज प्लस टू है, और यहाँ पे सी एल टू जीरो है, यहाँ पे सी एल माइनस वन है, तो ये रिडक्शन हो गया और ये क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया, ठीक है ना। तो पहली रिएक्शन है वो रेडॉक्स रिएक्शन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर क्या है, 22। The total number of proton in 10 gram of calcium carbonate. Calcium carbonate का मतलब CaCO3। इसके अंदर प्रोटॉन अगर अपन देखें, ओनली CaCO3 में प्रोटॉन अपन देखें तो कैल्शियम में कितने होंगे, जितना एटॉमिक नंबर होता है उतने प्रोटॉन 20, कार्बन में कितने होंगे 6, ऑक्सीजन में कितना होता है 8, 8 इंटू थ्री कितना हो गया 24, तो ये कितना हो गया 50 प्रोटॉन हो गया आपके पास, है ना। लेकिन आपसे किसमें पूछा है, 10 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट में पूछा है। तो पहले आप मोल कैलकुलेट करें तो मोल कितना हो गया 10 अपॉन कैल्शियम कार्बोनेट का मोलर मास कितना हो गया 100, तो ये आ गया 0.1 मोल आ गया आपके पास। तो number of proton, number of proton equal to 0.1 into fifty into कितना आएगा 6 इंटू टेन की पावर 23 आ जाएंगे। तो पॉइंट को हटाओगे तो ये जीरो से जीरो कैंसिल आउट, ये आ जाएगा आपके पास 30 इंटू टेन की पावर 23, जिसको आप लिख सकते हो 3 इंटू टेन की पावर 24। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, third option is correct. Next question, next question आपको दे रखा है 10 M L of N by two H C L, thirty M L of N by ten H N O three और seventy five M L of N by five H N O three solution को मिक्स किया है और आपको फाइनल सॉल्यूशन की क्या पूछी है, नॉर्मलिटी पूछी है। तो दो या दो से अधिक सॉल्यूशन को मिक्स करने के बाद फाइनल सॉल्यूशन की मोलरिटी कैसे कैलकुलेट करोगे, N one V one plus N two V two plus N three V three. एक चीज ध्यान में रखें, सभी के एसिड है और तो ऐड होंगे इसके अंदर, है ना। तो वन अपॉइंट टू इंटू कितना दे रखा है टेन प्लस वन अपॉइंट टेन इंटू कितना दे रखा है थर्टी प्लस कितना दे रखा है वन अपॉइंट फाइव इंटू कितना दे रखा है सेवेंटी फाइव, ये वन है और है, ठीक है। और नीचे total volume V one plus V two plus V three, तो ये कितना हो गया ten forty, ten plus thirty plus seventy five. इसको सोल्व करो कितना आएगा फाइव, इसका कितना आएगा थ्री और ये कितना आएगा फिफ्टीन, तो ये अप्रोक्सीमेटली कितना हो गया ट्वेंटी थ्री हो गया, ट्वेंटी थ्री और नीचे कितना आएगा वन वन फाइव, तो वन अपॉइंट फाइव टाइम्स जाएगा। वन अपॉइंट फाइव टाइम्स को आप क्या लिख सकते हो, पॉइंट टू लिख सकते हो। तो जो फाइनल सॉल्यूशन की नॉर्मेलिटी है वो कितनी आएगी आपके पास, पॉइंट टू आएगी। और first option is correct. Next question है 24, oxidation state of X Y Z. X Y और जेड की आपको ऑक्सीडेशन स्टेट दे रखी है, कंपाउंड का फॉर्मूला आपको पूछा हो रहा है। तो ये एप्लीकेशंस ऑफ ऑक्सीडेशन नंबर है, जिसके अंदर आपको पता है कि जित-, किसी मॉलिक्यूल में जितने भी एलिमेंट होते हैं उन सभी के ऑक्सीडेशन नंबर का आप एडिशन करोगे तो वो हमेशा किसके इक्वल आएगा, जीरो के इक्वल आएगा। तो पहला ऑप्शन अपन चेक करते हैं, X two Y Z six. तो एक्स का ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, प्लस टू, तो प्लस टू इंटू टू कितना हो गया, प्लस फोर। वाई कितना है, प्लस का फाइव, माइनस का कितना हो गया twelve, not equal to zero हो जाएगा। तो पहला ऑप्शन नहीं हो सकता कि ये कंपाउंड नहीं होगा। सेकंड कंपाउंड क्या है, X Y two Z six, तो एक्स कितना है प्लस टू, वाई का कितना हो गया फाइव इंटू टू कितना हो गया टेन, और माइनस का कितना हो गया ट्वेल्व, तो इक्वल टू जीरो हो रहा है। सभी ऑक्सीडेशन नंबर का जो एडिशन है वो इक्वल टू जीरो आ रहा है, it means वो क्या है, उस कंपाउंड का करेक्ट फॉर्मूला है। Next question, question number 25 क्या है, KMnO4 react with oxalic acid according to this reaction. ये आपको रिएक्शन दे रखी है एसिडिक मीडियम के अंदर, बोल रखा है 0.1 M 20 M L KMnO4, यानी कि 20 एम एल KMnO4 दे रखा है और उसकी मोलरिटी कितनी है, 0.1 एम है। ठीक है, यहाँ पे आप क्या लोगे, 0.1 हो रहा है, 0.1 एम को रीड आउट करें आप। ये KMnO4 दे रखा है और KMnO4 का एन फैक्टर इस रिएक्शन में आप number of transfer of change electron से देखोगे तो यहाँ पे चेंज इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 5 है एसिडिक मीडियम में। तो ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ KMnO4 आपको चेक करना है, ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ KMnO4 वो कितना होगा, 0.1 इंटू एन फैक्टर कितना हो गया, 5 इंटू कितना हो गया 20 हो। तो ये आपके पास कितना आने वाला है, ये 10 आने वाला है। अब आपको देखना है कि कौन से ऑप्शन में ग्राम इक्विवेलेंट ऑक्सैलिक एसिड के कितने आ रहे हैं, 10 आ रहे हैं। एन फैक्टर आपको पता है इसका कितना होगा, यहाँ पे प्लस थ्री से किसमें जा रहे हो आप, प्लस फोर के अंदर जा रहे हो, और पर मोलिक्यूल अगर अपन चेंज देखें तो ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन कितना होगा, 2 होगा। ठीक है, तो पहले ऑप्शन में चेक करें तो ये कितना होगा, यहाँ पे पहले ऑप्शन में आएगा आपके पास 20 और ग्राम इक्विवेलेंट। सेकंड ऑप्शन में देखो, सेकंड ऑप्शन में आप चेक करोगे तो 50 इंटू 0.1 इंटू इसका एन फैक्टर कितना है, 2 है। तो यहाँ से कितना आएगा आपके पास ग्राम इक्विवेलेंट 10 आएगा। और तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, second option is correct. Third option में अपन चेक करें तो कितना आएगा, 50 इंटू पॉइंट फाइव इंटू टू, तो ये कितना आ जाएगा आपके पास, 50 आ जाएगा। तो थर्ड भी सही नहीं है, फोर्थ है, ये आएगा टू इंटू टू कितना आएगा, 4 आ गया। और तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, second option is correct. Next question number है 26, 26 में क्या है, how many statement are correct, कितने कथन सही है। तो पहला ऑप्शन दे रखा है the number of molecules in 4.2 gram of ammonia is this. तो आपको एक एक ऑप्शन को चेक करके पता करना पड़ेगा। तो पहले वाले में मोल कितने आएंगे आपके पास, मोल आएंगे आपके पास 4.25 अपॉन इसका मोलर मास कितना होता है 17, तो ये ऑलमोस्ट कितना आएगा 1/4। मॉलिक्यूल्स निकालने हैं तो Na से मल्टीप्लाई कर दो, तो इसमें मॉलिक्यूल्स कितने आएंगे आपके पास 1/4 इंटू Na आ जाएंगे। तो यानी कि ये मॉलिक्यूल आने चाहिए आपके पास, ये दे रखे हैं, it means पहला क्या हो गया, गलत हो गया। और सेकंड ऑप्शन अपन चेक करते हैं। सेकंड ऑप्शन में क्या दे रखा है, four point number of valence electron in 4.2 gram nitride है। तो इसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, नाइट्रोजन में 5 और 3 कितने होंगे 8। तो इसके अंदर पहले आप मोल कैलकुलेट करें तो मोल इक्वल टू कितना आएगा 4.2 अपॉन 14, ये आपके पास आएगा 0.3 मोल हो रहा है। नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो number of valence electron equal to 0.3 into nitrogen का यहाँ वैलेंस इलेक्ट्रॉन 5, 3 इसने गेन कर लिए तो 8 इंटू एन ए, तो ये आपके पास कितना आएगा 2.4 एन ए आ जाएगा। और जबकि इसमें कितना दे रखा है, सिर्फ 2.4 दे रखा है, तो सेकंड भी क्या हो गया, गलत हो गया। और थर्ड है the oxidation number and covalency of sulphur in S at respectively 0 और 2, बिल्कुल सही है। एस एट के अंदर ऑक्सीडेशन नंबर 0 होगा और उसकी कोवेलेंसी क्या होगी, 2 होगी, तो थर्ड क्या हो गया, सही हो गया। The oxidation number of chromium in this compound, इस कंपाउंड के अंदर क्रोमियम का ऑक्सीडेशन नंबर कितना होगा, प्लस थ्री होगा, जबकि क्या दे रखा है, प्लस सिक्स दे रखा है, it means D क्या है, गलत है। Equivalent weight of crystalline oxalic acid, crystalline oxalic acid क्या होता है, ऑक्सैलिक एसिड के साथ आप वाटर के दो मॉलिक्यूल और ऐड कर दो और इसका मोलर मास कितना होगा 126, और इसका इक्विवेलेंट वेट कितना होगा 126, और इसका एन फैक्टर कितना है 2, तो ये कितना हो गया 63, यानी कि जो ई स्टेटमेंट है वो क्या है, सही है। एफ स्टेटमेंट में देखो आप, इसका तुल्यांकी भार अणुभार के बराबर बता रहा है, equivalent weight equal to molecular weight, तो यहाँ पे इसका ऑक्सीडेशन नंबर 2 और यहाँ पे कितना हो गया 2.5। आपको पर मॉलिक्यूल देखना और पर मॉलिक्यूल में सल्फर के एटम कितने हैं 2, तो 0.2 का चेंज है और 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो 1 आ जाएगा, तो it means N factor 1 है, उस केस में इक्विवेलेंट मास और मोलिकुलर मास क्या होते हैं, सेम होते हैं। तो एफ भी क्या है, सही है, तो तीन स्टेटमेंट इसके अंदर सही है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, second option is correct. Next question 27, 27 number question में क्या है, which of the following is not oxidise by ozone. Ozone क्या है, ओजोन के द्वारा ऑक्सीडाइज नहीं हो रहा है, उस कंपाउंड का आपको देखना है। तो जो अपने हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में होगा, यानी कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को ऑक्सीडाइज नहीं करेगा। और तो के आई में आयोडीन माइनस वन है तो ये इसको ऑक्सीडाइज कर सकता है, के वन फोर में मैंगनीज क्या प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट में इसको ऑक्सीडाइज नहीं कर पाएगा जी।
ये प्लस सिक्स में इसको ऑक्सीडाइज कर देगा, प्लस सेवन में यहाँ पे आयरन प्लस टू इसको ऑक्सीडाइज कर देगा प्लस थ्री के अंदर, लेकिन के एम एन ओ फोर को ऑक्सीडाइज नहीं कर पाएगा। तो second option is correct. Next question 28, 28 में क्या है, which has maximum number of atoms, कौन से में अधिकतम परमाणु की संख्या है। पहला ऑप्शन है 24 ग्राम ऑफ कार्बन, तो इसके अंदर मोल कितने होंगे, दो, कार्बन का एटम एक है, इसमें मोल कितना होगा एक, इसमें कितना होगा एक, और इसमें कितना होगा एक। तो नंबर ऑफ कार्बन एटम सबसे ज्यादा किसमें होंगे, फर्स्ट ऑप्शन के अंदर होंगे। Next question 29, the average molecular mass of chlorine is 35.5 gram per mole. Chlorine का औसत मोलर द्रव्यमान आपको दे रखा है और प्राकृतिक रूप से क्लोरीन के दो आइसोटोप्स हैं 35 और 37। तो 35 को मैं x अज्यूम कर लेता हूं, तो ये कितना हो जाएगा नेचर के अंदर 100 माइनस का x। तो एवरेज एटॉमिक मास कितना दे रखा है आपको 35.5। तो average atomic mass 35.5 equal to क्या होगा, 35 जो आइसोटोप्स है वो x परसेंट है, तो 35 इंटू एक्स प्लस 37 कितना है 100 माइनस का x है, अपॉन नीचे आप किससे मल्टीप्लाई कर दो, 100 से मल्टीप्लाई कर दो। तो इधर आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना आएगा 3550 equal to thirty five x plus three seven double zero minus का थर्टी सेवन एक्स, तो ये आएगा 150, यानी कि टू एक्स इक्वल टू कितना आएगा 150, तो एक्स इक्वल टू कितना आएगा 75, एक्स कितना आएगा 75 आ गया, यानी कि ये कितना आ गया 75, तो ये कितना आएगा 25। तो इनका नेचर का अगर अपन रेशियो देखें तो 35 अपॉन 25 ये कितना आएगा थ्री रेशियो वन आएगा। It means second option is correct. Next question, हाँ क्वेश्चन नंबर देखो थर्टी, थर्टी नंबर क्वेश्चन में क्या है, an organic compound on analysis carbon दे रखा है कितना 54.2, हाइड्रोजन कितना दे रखा है 9.2, और रिमेनिंग क्या है, रिमेनिंग ऑक्सीजन है। अकॉर्डिंग टू आप ऑप्शन देख सकते हो रिमेनिंग क्या है ऑक्सीजन है, जो कितना होगा 36.6 हो रहा है। अब इसकी मोल निकालोगे तो इसका 54.2 अपॉन मोलर मास कितना हो गया 12 है, और ये 9.2 अपॉन कितना हो गया 1, और ये 36.6 अपॉन कितना हो गया 16 हो गया। तो ये अप्रोक्सीमेटली 2.24 जाएगा, ये 9.2 और ये आ जाएगा 4.51। तो जैसे सबसे कम आपके पास मोल है उससे क्या अपन क्या करेंगे डिवाइड करेंगे। तो इसके अंदर आप डिवाइड करोगे तो 4.51 अपॉन 2.24, तो ये कितने टाइम्स जाएगा 2 टाइम्स जाएगा। और 9.2 अपॉन 2.24 ये कितने टाइम्स जाएगा, ये 4 टाइम्स जाएगा, और इसका इसके अंदर कितने टाइम्स जाएगा 1 टाइम्स जाएगा। और तो आपके पास जो फॉर्मूला है वो क्या आएगा, कार्बन के कितने एटम है 2, हाइड्रोजन के कितने 4, ऑक्सीजन का कितना है 1, C two H four O one. तो ये कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, fourth option is correct. Next question अब आपके आगे इंटीजर टाइप क्वेश्चंस, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है equivalent weight of sulphur in SO2। SO2 में सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है, प्लस फोर, जिसके अंदर आपको सल्फर का ही इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट करना है। तो we know that equivalent weight equal to क्या होता है, एटॉमिक वेट इसका कितना है 32 सल्फर का अपॉन 4 से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा 8। तो फर्स्ट का जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, 8 आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है in the following reaction hydrogen is oxidise to O2, यानी कि N2H4 O2 में क्या हो रही है, ऑक्सीडाइज हो रही है। तो यहाँ पे नाइट्रोजन का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू है और यहाँ पे नाइट्रोजन का जीरो है। तो एक नाइट्रोजन के लिए चेंज कितने इलेक्ट्रॉन का, दो, लेकिन आपको पर मोलिकुलर इलेक्ट्रॉन में चेंज देखना है तो टू इंटू टू कितना हो गया, फोर हो गया। और इसका इक्विवेलेंट वेट अगर आपको निकालना है तो इसका मोलर मास कितना हो गया, थर्टी टू अपॉन फोर, तो थर्टी टू अपॉन फोर, इसका भी आंसर कितना आएगा, एट आएगा। और तो एन टू एच फोर का तुल्यांकी भार है वो कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा। Next question number third, in Carius method of estimation of halogen 250 milligram organic compound दे रखा है, जो 141 मिलीग्राम क्या दे रखा है, सिल्वर ब्रोमाइड दे रखा है। तो percentage of bromine in this compound, तो परसेंटेज ऑफ ब्रोमीन, तो एजीआर के एजीबीआर में ब्रोमीन कितना होगा, 80 अपॉन 188 इंटू 141, और मास ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड कितना दे रखा है, 250 इंटू 100। जब इसको आप सोल्व करोगे तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, 24% आएगी। ठीक है। फोर्थ, फोर्थ क्या है, 4.48 litre of CO2 gas is obtain. Fourth क्या है, 4.48 litre of CO2 gas is obtain at NT by thermal decomposition of 25 gram sample of calcium carbonate. Calculate the percentage purity of calcium carbonate. तो CaCO3 का आप डिकम्पोज करोगे तो क्या बनेगा, calcium oxide plus CO2 gas. ये आपको कितना देगा, 25 ग्राम सैंपल का मास दे रखा है आपको। सैंपल में क्या होंगी, इंप्योरिटीज भी होंगी और कैल्शियम कार्बोनेट भी होगा। इसका डिकम्पोज आप करते हो तो एनटीपी पे इसका वॉल्यूम आपको मिलता है 4.48 लीटर। यहां से आप मोल कैलकुलेट करो तो 4.48 अपॉन 22.4, तो ये कितना आएगा, 2 अपॉन आपके पास 10 मोल आ जाएगा, यानी कि 0.2 मोल आएगा।
पॉइंट टू मोल से इसके कितने मोल बनेंगे, इसके भी पॉइंट टू मोल बनेंगे, और इसका मास कितना होगा, तो पॉइंट टू अपॉन इसका मोलर मास कितना होता है कैल्शियम कार्बोनेट का हंड्रेड, तो ये कितना होगा ट्वेंटी ग्राम होगा। तो परसेंटेज प्यूरिटी कितनी आ जाएगी, परसेंटेज प्यूरिटी आ जाएगी twenty upon twenty five into hundred, तो ये कितना आ जाएगा आपके पास एट्टी परसेंट आ जाएगा, यानी कि इसका आंसर कितना आ जाएगा एट्टी आ जाएगा। Next question number five, the number of chlorine atom in twenty M L of chlorine gas at S T P, यानी कि ट्वेंटी एम एल क्लोरीन गैस में क्लोरीन के परमाणु की संख्या आपसे पूछी है एनटीपी पर, तो इसके मोल आप निकालो तो मोल इक्वल टू कितना आएगा ट्वेंटी अपॉन एम एल में दे रखा है, तो नीचे भी आप ट्वेंटी टू पॉइंट फोर लीटर की जगह इतना एम एल पुट कर लो, ये कैंसिल आउट हो जाएगा और ये कितना आएगा वन वन टू जीरो, ये आपके पास मोल आ गया। क्लोरीन के एटम्स पूछे तो नंबर ऑफ क्लोरीन एटम, तो क्लोरीन के एटम कितने होंगे सी एल टू के अंदर टू, तो two into this one one two zero into N A, तो ये कितना आएगा सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट करोगे तो ये आएगा टेन की पावर ट्वेंटी टू, तो ये आ जाएगा वन ट्वेंटी इंटू टेन की पावर ट्वेंटी वन पुट कर सकता हूँ, अपॉन कितना आएगा वन वन टू, तो ये अप्रोक्सीमेटली क्या आएगा one point one into ten की पावर ट्वेंटी वन आएगा। तो आपसे क्या पूछा, निकटतम मान पूछा है, और निकटतम मान क्या आएगा इसका यहाँ पे वन इंटू टेन की पावर ट्वेंटी वन, यानी कि वन इसका करेक्ट आंसर आएगा। Question number six, complete combustion of three gram of ethane, x into ten की power twenty two molecules of water is obtained, the value of x, यानी तीन ग्राम एथेन का पूर्ण दहन करोगे तो जल के x into ten की पावर ट्वेंटी टू जो जल के अणु आपको मिलेंगे, तो x का मान क्या होगा। तो एथेन सी टू एच सिक्स, इसका आप कंबशन करोगे ऑक्सीजन की प्रेजेंस में तो क्या बनेगा two C O two plus three H two. तो ऑक्सीजन के एटम कितने होंगे सेवन, तो यहाँ पे आप क्या पुट करोगे सेवन बाई टू। इन एक मोल एथेन का कंबशन कर रहे हो आप तो वाटर के कितने मोल बन रहे हैं थ्री, तो मोल देख लो एथेन के कितने थ्री अपॉन थर्टी, तो पॉइंट वन मोल से इसके कितने बनेंगे थ्री इंटू पॉइंट वन कितने आएंगे पॉइंट थ्री मोल आ जाएंगे आपके पास किसके वाटर के। और मॉलिक्यूल्स की बात करूं मैं तो मॉलिक्यूल्स के आप क्या करोगे मोल से मल्टीप्लाई करोगे तो point three into six into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, और इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये एटीन इंटू टेन की पावर ट्वेंटी टू आ जाएगा। तो इसको कंपेयर करो एक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी टू से, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी आपके पास एटीन आएगी, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा एटीन हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, the difference in the two oxidation state of sulphur atom in sodium tetrathionate. Sodium tetrathionate में दो सल्फर के एटम्स हैं जो डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट शो रखते हैं। तो सबसे पहले इसका फॉर्मूला क्या है, तो फॉर्मूला है N A two S four O six. और इसकी स्ट्रक्चर अपन देखें तो इसमें चार सल्फर एटम को एक दूसरे से कनेक्ट कर दो, oxygen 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 O N A, इधर भी ओ एन ए। यहाँ पे सल्फर का ऑक्सीडेशन नंबर माइनस टू, यहाँ पे क्या आएगा प्लस टू, यहाँ पे माइनस टू तो यहाँ पे प्लस टू, माइनस वन, यहाँ पे प्लस वन। तो ये जो सल्फर एटम है इसका ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आ गया, प्लस का फाइव आ गया। और यहाँ पे जो सल्फर है उसका ऑक्सीडेशन स्टेट भी क्या होगा, प्लस का फाइव आ जाएगा, राइट। यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, जीरो और जीरो। तो ये दो डिफरेंट टाइप के सल्फर एटम है इन सोडियम टेट्राथायोनेट, और इनका डिफरेंस क्या आ जाएगा, फाइव माइनस जीरो कितना आ जाएगा, फाइव। अगर आपको इसमें पूछे कि एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट कितना होगा, तो इसमें एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट है वो क्या होगा, average oxidation number of sulphur atom, तो ये plus five plus zero plus zero plus five upon four, तो ये कितना आएगा, टू पॉइंट फाइव आ जाएगा। लेकिन आपको तो क्या पूछा है, डिफरेंस पूछा है, और डिफरेंस कितना आएगा, फाइव आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट क्या है, give the solution of H N O three. Density आपको दे रखी है, डब्ल्यू बाई डब्ल्यू दे रखा है, आपको मोलरिटी पूछी है। तो जब भी क्वेश्चन के अंदर आपको डेंसिटी दे रखी है, डब्ल्यू बाई डब्ल्यू दे रखा है और उसमें मोलरिटी आपको कैलकुलेट करना है, तो सीधा सा रिलेशन आपको पता होना चाहिए कि molarity is equal to, molarity is equal to W by W percent into density into ten upon molar mass of solute, molar mass of solute, और सोल्यूट यहाँ पे क्या है, एच एन ओ थ्री है। तो पुट करो आप, तो मोलरिटी कितनी आएगी आपके पास, डब्ल्यू बाई डब्ल्यू कितना है सिक्सटी थ्री इंटू डेंसिटी कितनी है one point four into ten upon molecular mass of H N O three कितना हो गया सिक्सटी थ्री। ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा और इसकी वैल्यू क्या आएगी आपके पास फोर्टीन आ जाएगी। तो मोलरिटी आपके पास कितनी आएगी, फोर्टीन आएगी। Next question number nine, question number nine में क्या है, 10 ml of gaseous hydrocarbon CXHY give 40 ml of CO2 and 50 ml of water vapor. Sum of X and Y will be. तो ये हाइड्रोकार्बन है CXHY, ठीक है, इसका आपको कंबसन करना है ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, तो क्या बनेगा XCO2 plus Y by two H two.
तो यहाँ पे क्या आएगा, x plus y by four आएगा। इसका कोएफिशिएंट कितना आएगा, x plus y by four, यानी कि एक मेल, एक M L C X H Y hydrocarbon का आप कंबशन करोगे तो आपको एक्स एम एल क्या चाहिए, सी ओ टू प्रोड्यूस होगी। और कितना M L, ten M L, ten M L hydrocarbon का कंबशन करोगे तो टेन एक्स एम एल आपके पास सी ओ टू मिलेगी, और टेन एम एल का करोगे तो y by two into ten M L आपको क्या मिलेगी, वाटर वेपर मिलेगी। तो x और y की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। क्वेश्चन में आपको CO2 कितना दे रखा है, फोर्टी, तो x की वैल्यू कितनी आएगी आपके पास, फोर आएगी, और यहाँ पे कितनी आएगी, फिफ्टी, तो यहाँ पे y की वैल्यू कितनी आएगी, टेन आएगी। तो x प्लस वाई का आपको एडिशन करना है, x प्लस वाई यानी कि फोर प्लस टेन कितना हो गया, फोर्टीन हो गया। ठीक है, तो इसका आंसर क्या आएगा, फोर्टीन आएगा। क्वेश्चन नंबर टेन क्या पूछा, average oxidation number of sulphur in sodium thiosulphate. ठीक है, इसके अंदर आपको सल्फर का एवरेज ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है। तो सोडियम प्लस वन ग्रुप से बिलोंग करता है तो इसका ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो गया, प्लस वन इंटू टू, दो सल्फर दो सोडियम के एटम है, plus two into x minus का सिक्स इक्वल टू जीरो। तो टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा, फोर, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो लास्ट का जो आंसर आएगा कि N A two S two three में सल्फर का जो ऑक्सीडेशन नंबर है वो कितना आएगा, टू आएगा। तो ठीक है बच्चों, आपके मोल कंसेप्ट और रेडॉक्स रिएक्शन का पूरा सॉल्यूशन हो गया। कोई डाउट है तो आप देख सकते हो, बाकी मुझे लगता नहीं है कि आपको देखने की जरूरत है क्योंकि पूरा पेपर एकदम एनसीईआरटी बेस और एग्जाम ओरिएंटेड था। ठीक है, थैंक यू सो मच, जय CLC.